मेरा नाम है विशाल चोहान और हिस्ट्री के अपनी सिरीज में वर्ल्ड हिस्ट्री का आज हम एक और टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं आज हम इंडस्ट्रियल रेवलूशन वाला जो हमने पहला पार्ट किया था उसी के कंटिनुन्स में आज हम सेकिंड पार्ट जो है वो सेशन्स नहीं देखे हैं तो मेक्शूर दे वॉच्ट ओल डोस सेशन्स राइट वर्ल्ड हिस्ट्री के अगर आप मेरी इस सीरीज को फॉल्ड हिस्ट्री के जो अल्रेडी टॉपिक हम गवर कर चुके हैं रेनेसांस और उसके बाद एजो फनलाइट्मेंट इंडस्ट्रिय revolution ये सारे जो topics हैं इनको आप thoroughly follow करना शुरू कीजिए पूरे पूरे ये topics देखिए तभी आप जो है वो समझ पाएंगे मेरे पूरे पढ़ाने की philosophy को और ये पूरे पढ़ाने के process को और जो मैं समझाना चाहता हूँ आपको तभी आप वो सारा जो है वो concept ग्रैब कर सकेंगे क्यूंकि आपको जो है वो नहीं केवल जाद से जादा फैक्ट हिकटा करना है मेरी ये कोशिश है कि आप जाद से जादा concept को जो है वो strong करें concept building जो है वो हमारा main agenda है right so मेरी ये ही कोशिश रहती है कि आपके concept strong हो तो आप पिछले session जरूर देखिए उसके अलावा जो मैं बीच-बीच में सवाल पूछता हूँ उनके जवाब आप मुझे comment के माधिम से देंगे plus आपको session कैसे लगते हैं आपका क्या opinion है session को लेकर क्या बात अच्छी लगी क्या बुरी लगी मुझे comment के माधिम से आप feedback जरूर provide कीजेगा और उसके लावा अगर आप CSC के लिए prepare कर रहे हैं तो study IQ की application को install कीजिए उस पे एक thorough course CSC के लिए UPSC CSC के लिए available है उसके लावा अगर आप और किसी भी examination के लिए prepare कर रहे हैं तो बहुत सारे courses आपके favorite teachers ने वहाँ पर जो है वो upload किये हैं उस application पर make sure you check that out के शुरू करते हैं आज का हमारा topic सो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आज हमें शुरू करना है सबसे पहले impact of industrial revolution से so industrial revolution का impact क्या है सबसे पहले हमें यह समझना है और आज हम पूरे industrial revolution का जितना भी impact है न वो सारी चीज़े समझेंगे किस-किस चीज़ पर impact पड़ा होगा economic sphere में क्या impact है political sphere पे क्या impact है social sphere पे क्या impact है religious sphere पे क्या impact है और environmental ecological sphere पे क्या impact है इन सारी चीज़ों को समझेंगे हम कि industrial revolution नाम देख रहे हैं अप revolution आई है तो बहुत बड़ा चेंज आए revolution का बोलते हैं जब एक बहुत बड़ा चेंज हो जाए उसको बला हमने की revolution हो गया चेंज हो गया ना पूरा revolution हो गया पलट ही गया बिल्कुल राइट जो जो old order है वो पूरी तरह से पलट गया new order आगया तो इंडस्ट्रिल रेवलूशन क्या है मैंने आपको पिछले सेशन में समझाया कि जब मास प्रोड़क्शन आफ गूड़्ज और सर्विसेज वस ड़न बाई उसिंग नॉट दे मैनूल लेबर बड़ दा मशीनरी लिवर मशीन की माध्यम से मास प्रोड़क्शन जब हुआ और बड़ी हुई डिमांड को फीड करने के लिए उन मशीन का इंवेंचन हुआ हमने पिछले सेशन में इस्टेबलिश किया है कि किस तरह रनेसांस की वज़े से क्या हुआ scientific जो है वो temper develop हुआ लोगो का scientific टेमपर के वज़े से scientific discoveries हुई inventions हुए scientific invention discoveries की वज़े से geographical discoveries हुई geographical discoveries की वज़े से world trade बढ़ा world trade की वज़े से जो global demand है goods and services की उसमें increase हुआ और उस demand को fulfill करने के लिए manual labor was not adequate hence the inventions and discoveries of further scientific innovations एंड फर्दर जो है वो साइन्टिफिक इन्वेंशन हुए ऐसी मशीन्ज के जिन्होंने उस बड़ी हुई डिमांड के लिए प्रोडक्शन को बढ़ाया और हमें पहली बार फैक्टरीज का जो है वो कल्चर एस्टेबलिश होता हुआ दिखा यानि कि मजदूरों ने पहली घरों को छोड़कर एक बड़े शेड के अंडर जो है वो पूरे रॉ माटीरियल से लेकर एक पूरा प्रोसेस गुड तक यानि कि पूरा का पूरा जो है वो प्रोडक्ट तयार होने का पूरा जो प्रोसेस है वो एक ही छत के नीचे जब हुआ इंडुस्ट्रियल पिछले सेशन में हम कवर कर चुके हैं और उससे पहले रनेसांस ने किस तरह प्रशस्त किया है रास्ता इंडुस्ट्रियल रेवोलुशन का और रनेसांस का जो ट्रू नेचर है वो हमें इंडुस्ट्रियल रेवोलुशन में नजर आया आज हम उस इंडुस्ट्रियल करेंगे तो इंड-स्ट्रियल र्विस्जन के शुरवात हमने जाना कि कहां से हुई थी? इंग्लेंड से हुई थी? और About England? और इंग्लेंड में ही क्यूं हुई? उन सारे सवालों के जवाब मने पिछले सेशन में दिये थैं राइट so England के बाद Europe और United States of America में Industrial Revolution हुआ तो अब England, Europe, mainland Europe और United States of America पर या जहां जहां पर भी Industrial Revolution हुआ वहां पर किस तरह का impact छोड़के गया Industrial Revolution और present day में क्या relevance है उसकी आज हम ये सारी चीज़े समझने ही कुशिश करेंगे ठीक है so आज के topic पर बढ़ते हैं पहले जो है वो impact of Industrial Revolution के लिए पहली लाइन देखिए क्या है though Industrial Revolution is seen as an offshoot of the Renaissance ये चीज़ हम इस्टेश कर चुके हैं ठीक है Industrial Revolution is the offshoot of the Renaissance क्यों है पूरा process मैं आपको समझा दिया है Renaissance की offshoot Industrial Revolution कैसे है वो पूरा process हम समझ चुके है Renaissance है क्या हुआ फिर क्या हुआ फिर क्या हुआ राइट so I hope की वो चीज़ आपके दिमाग में प्रिपेर हो गई होगी so offshoot of Renaissance movement yet while the Renaissance movement was more ideological it was the Industrial Revolution which helped express the spirit of Renaissance movement in its true form true form and propagate it across the world in multi-farious forms देखे Renaissance एक ideology थी Renaissance क्या कह रही थी कि old order हटाईए और नया order लेकर आईए humanism की अप्रोच रखिए scientific अप्रोच रखिए लेकिन जो true form है Renaissance का Renaissance क्या कह रहा था कि जो economic gain है वो monarchical या aristocratic people के हातों में न रहकर individual के हातों में जाए यानि सभी वेक्ति जो है वो कमा सके और वो सभी वेक्ति कमा सकते थे केवल एक ऐसे economic एक ऐसे economic revolution से जिससे जन जन तक जो है वो फाइदा पहुँचे तो industrial revolution manifested that very vision और that very reason of renaissance right renaissance जो चाहता था कि जन जन तक जो है वो individualism जो है वो सब तक पहुँचे not just ideological बट economical individualism ठीक है यानि कि individually लोग जो है वो कमाना शुरू करें ऐसा नहीं है कि एक राजा या जमीन के एक राजा या चर्च या हो सकता है कि जो feudal lords है या जो aristocracy है उनी पर ही पूरी economy dependent हो या वो जो trade करें वो जो फैसला ले उसी की वज़े से जो है वो सभी जनता के जो है वो economic sphere पर असर पड़े ऐसा नहीं ठीक है so renaissance क्या चाहता था कि individual level तक जो है वो ये सब चीज़े पहुँचे और industrial revolution ने वो काम किया भी right अब यहां पर हमें देखना है कि किसके लिए वो हुआ क्योंकि society का अभी भी एक बहुत बड़ा तबका था industrial revolution की वज़े से वो दबा रहा नीचे आज हम पूरा समझेंगे किसका फाइदा हुआ किसका घाटा हुआ सारी चीज़ों को clear करेंगे हम लेकिन एक चीज़ हम clearly कह सकते हैं कि that industrial revolution helped express the spirit of renaissance movement in its true form next is industrial revolution in Britain not only impacted British society but led to several path breaking changes across the world ठीक है British society को ही नहीं लेकिन पूरी धर्ती पर पूरी globe पर जो है वो काफी सारे changes लेकर आए देखिए क्या क्या है सबसे पहला intensification of zeal for colonization देखिए industrial revolution के बाद ये सब जो नए राष्ट्र जो भर कर आए थे इन सब राष्ट्रों में आपस में होड लगी कि कौन जो है वो जादा से जादा territory को acquire करेगा देखिए क्यों मैं आपको समझाता हूँ industrial revolution की वज़े से क्या हुआ industrial revolution की वज़े से production बढ़ी production कहां बढ़ी production बढ़ी यूरोप में ठीक है अगर यूरोप में production बढ़ गई और जगा जगा घर घर अगर जगा जगा जो है वो factories खुल गई not just in England but also in Europe जगा जगा अगर factories खुल गई तो production जो है वो बहुत ज़ादा बढ़ने के कारण यूरोप की जो market है उसमें demand से ज़ादा आगई supply जब भी demand से ज़ादा supply आती है तो goods का price क्या हो जाता है गिर जाता है right so जो capitalist हैं जिन्होंने invest किया इन ventures में इन factories में उनको अपना produce goods का जो है वो मुनाफ़ा देने लाइक जो है वो margin नहीं बचने लगा इससे उन्होंने क्या कोशिश करी कि अब नया market acquire किया जाए यहाँ पर hold लगती है colonization की ताकि नया market जो है वो ढूंडा जा सके क्योंकि यूरोप में saturation आ गया सभी तो अगर माल लीजिए आप जो है वो एक नया trend चला माल लीजिए एक नया trend चला online teaching का ठीक है एक नया trend चलता online teaching का और अगर सभी पढ़ाने लग जाएं ठीक है तो जो actual में जो teachers है जिन्होंने मेहनत करी है प्रोसेस एक जो है वो लंबे प्रोसेस से गुजर के जिन्होंने सीखा है वो सब क्या उनको जो है वो फाइदा पहुच पाएगा नहीं न राइट खेर एक और example लेते हैं ये एक थोड़ा सा जो ये online teaching वाले जो example है ये well justified नहीं है मैं आपको well justification वाले माल लीजिए shirt making की कोई एक नई technology आती है और वो इतनी cheap है कि वो घर-घर में install हो सके तो अगर सभी लोगों ने घर-घर में shirt making की जो है वो technology अगर install कर ली तो क्या आप shirt किसी को बेच पाएंगे नहीं बेच सकते ना क्यों नहीं बेच पाएंगे क्योंकि कोई खरीदेगा ही नहीं क्योंकि सभी अपनी अपनी shirt बना सकते हैं यही हुआ उस समय यूरोप में कि सभी countries ने जो है mass production कर रहे थी सभी बड़े-बड़े nations यूरोप के उस समय के चाहे वो England हो, France हो, Spain हो, Portugal हो, Germany Belgium, Austria, Prussia, Italy यह सारी countries जो है वो क्या कर रहे थी Netherlands वगरा है यह सभी mass production कर रहे थे अगर यह सभी mass production कर रहे हैं तो यह आपस में बेचेंगे किसको So that means अब इनको other continents पे अपना market जो है वो acquire करना है तो इन सभी राष्ट्रों में अब होड लगी competition हुआ कि कौन जादा से जादा colonies को acquire करेगा तो अब इन सभी competition लगा कि India को मैं acquire करूंगा कि South East Asia मुझे चाहिए China मुझे चाहिए Arabian countries पे हम जो है वो शाशन करेंगे North America, South America हमारी colonies होगी African continent पे हम कबजा करेंगे ताकि वहाँ पर अपना product अपना जो produce है, जो mass produce हो गया है जो supply बढ़ गई है demand से वो जो है वो उस नई new found market में बेचा जा सके और अपने margin को जो है वो वापिस retain किया जा सके Hence the zeal for colonization increased ठीक है, so colonization करने की जो ऐसा नहीं है कि पहले colonization करने की उनका ambition नहीं था लेकिन अब जो है वो amplify हो गया था, क्योंकि अब फिर से necessity आ गई थी, कि अगर colonize नहीं करोगे तो यह जो product तयार हो रहा है, इसको बेच नहीं पाऊ गया आप, this is not अगर आप आगे नहीं बढ़ रहे हैं, तो आप stagnant हो जाएगे, आप stagnant हो जाएगे तो कोई और आपसे मजबूत हो जाएगा और आपके देश को acquire कर लेगा, यहीं यूरोप में हुआ भी, जो colonize नहीं कर पाया, वो अपनी शक्ती को नहीं समरिद कर पाया, जो समरिद नहीं कर पाया शक्ती को, उसने आसपास की European countries को अपने control में लिया Germany ने भी यही किया, England ने भी यही किया, France भी यही कर रहा था, तो इस सारा जगड़ा ही यूरोप में colonization के उपर, industrial revolution और यह सारी चीज़े शुरू का से हुई है वैसे तो देखिए वैसे तो Renaissance एक बहुत positive impact छोड़ना चाहता था धरती पर लेकिन Renaissance की वैसे बहुत ज़ादा जो है वो यूद भी छिड़े ओवर दा पिरेड इवेंचुली जो Renaissance से जो trigger हुए जो भी क्या बोलते है, series of events वो जाके culminate हुए कहाँ पर, विश्व यूदों है ठीक है, यह एक बहुत important statement है, इस पर सवाल बनता है आगे हम discuss करेंगे in questions के बारे में लेकिन यहाँ पर आप समझे, सबसे पहला चीज intensification of the zeal for colonization colonization करने का जो zeal है वो intensify हो गया, क्यों हुआ, हमने समझ लिया, second point देखिएगा, increased competition for profits and territories across the world among these colonies colonial powers, ठीक है increased competition, मैंने आपको बताए ही, competition तो बढ़ेगा ही profit के लिए अब वही माल लीजिए कि अगर canned product या packed जो है वो product या सारी बात छोड़ी है shirt manufacture की बात आ गई तो French भी shirt manufacture कर रहे है Italian भी कर रहे है, British भी कर रहे है German भी कर रहे है, और सब भारत में आकर बेच रहे है, भारत से ले जाया गया cotton, वही भारत से जो cotton ले जाया गया है, उसी सही सभी shirt और भारत से जो dye जो नील ले जाई गई है, उसी सही रंग कर वो सारी shirt है, वो भारत में लाकर बेची जा रही है, अलग अलग नामों से ठीक है, so for example, इंडिया, लेकिन उसके लावा चाइना, साथी, इस्टेशिया, पूरी दुनिया for that matter हर कॉंटिनेंट में, यूरोप से जो गूड्स प्रडूज हुए, वो बेचे गए तो सभी manufacturers, irrespective of their, मतलब, country they wanted the best price for themselves, hence competition has risen, right, competition competition जो है, वो इतना जादा बढ़ गया था, कि अब जो है, वो उनको एक दूसरे के profit margins को काटने की बात आ गया थी, देखिए, यहीं सही धीरे-धीरे हम world war की जो है, वो निकाल के लाएंगे जड़े, competition बहुँ जादा बढ़ गया था, तो जो merchants है, उनको जो है, वो आपस में एक दूसरे के prices काट रहे हैं, उन merchants ने, देखिए, जब तक merchants, merchants के prices को काटने का काम कर रहे हैं, तब तक competition healthy है, लेकिन जब merchants ने governments का इस्तमाल करना शुरू कर दिया, दूसरे देशों की, ठीक है, इसी लिए वो राष्टर की भावना है, मान में कौन शर्ट बेचेगा, ठीक है, तो जब तक वो दोनो merchants आपस में prices उपर नीचे कर रहे हैं, ये एक healthy competition का महौल है, तब तक ठीक है, लेकिन जब English merchant ने England की government को जो है, वो involved कर दिया, French merchant ने French government को involved कर दिया, और दोनो government अपनी forces, अपने armed forces का इस्तमाल करने लगे, एक दूस This is not just one example, ऐसा बहुत सारे स्फियर में और बहुत तरह के businesses में ऐसा ही हुआ है, और eventually बहुत सारे businessmen जो है, वो तभी राश्रवाद की भावना, राइट, इंगलेंड के सारे businessmen अलाइन हुए, उन सब का business interest है, और एक से एक colony, लाइक मान लीजिए, भारत वो उनकी colony है, या मा मार्केट को कंट्रोल करने की बात है, तो अब ये राश्र आपस में लडेंगे, क्यों लडेंगे, क्योंकि जब तक, क्योंकि जो healthy methods है, marketing के या जो भी जो है वो product को promote करना, prices गठाना, prices बढ़ाना, उससे काम नहीं चल रहा है, उससे monopolize नहीं हो रहा market, ठीक है, एक capitalist economy का एक important characteristic है, कि capitalist economy जो है, वो monopolization करना चाता है, ठीक है, goods and services का, उस पर हम आगे आएंगे, कि monopolization कैसे किया जाता है, लेकिन एक just मैं आपको एक glimpse देना चाता था, क्योंकि आगे जब हम मैं आपको इनी सब conditions को, ये सारी चीज़े समझा के, जब मैं इनको world wars में convert करूँगा, या अन्य बहुत सारी, like Austria में accession का war हुआ, या English और French की जो भी rivalry है, ठीक है, Europe में भी जो नजर आई, उसका reflection भारत में भी देखा, उन चीज़ों को जब हम बारी की से समझेंगे न, तब मैं आपको जो है, वो इनी सब चीज़ों को explore करूँगा, कि कैसे merchants के interest को governments ने back किया, समझ रहे, merchants के interest को governments ने back किया, और nation की nation से लड़ाई हुई, और आम जंता अपस में लड़ रही है, in the name of their king or queen, और in the name of their country, लेकिन हमें धिरे-धिरे समझ आएगा कि नहीं, ये capitalist लोग के interest थे, ठीक है, खेर, increased competition for profits and territories across the world among these colonial powers, next is देखेगा, rise of the people's consciousness manifested in various forms on the basis of different ideologies, industrial revolution की वजय से हुआ क्या, देखे, industrial revolution से क्या हो रहाएगी, एक factory के अंदर काफी सारे मजदूर जगा-जगा से आके काम कर रहे है, ठीक है, और जो capitalist है, वो चाहता है कि कम से कम investment में, जाद से जाद में क्या निकाल लूँ, product, ठीक है, तो वो उन मजदूरों के, जितने भी हक है, उन मजदूरों के जितने भी जो है, वो राइट है, उन सब का हनन कर रहा है, ठीक है, पहली चीज़, so that means, मजदूरों के जो राइट है, उसके खिलाफ पहली बार जो है, वो आवाज उठना शुरू हुए, as a result of industrial revolution, so this is the first new ideological या नया political sphere जो है, वो आता हुआ नज इससे क्या हुआ, इससे obviously globalization increase हुआ, कई सारे राष्ट्र जो है, वो एक दूसरे के संपर्क में आए, कई सारे culture जो है, टेक्नोलोजीज का जो है, वो लेंदेन हुआ, ठीक है, तो technologies के लेंदेन हुआ, तो culture का लेंदेन हुआ, philosophies का लेंदेन हुआ, social ideologies का लेंदेन हुआ, त भारत में western philosophies पहुँचने लगी, भारत में जो renaissance या भारत में fraternity, equality, justice, liberty, ये सब जो है, वो पहुँचने लगी, ideologies, as the result of industrial revolution, तो पुरे विश्व भर में, केवल goods or services का ही trade नहीं हुआ, लेकिन ऐसे social political ideologies का भी trade हुआ है, and this was also a result of industrial revolution, और इससे people's, इससे लोगों का consciousness जागा, लोग जो अभी तक, अपने राष्टर को, या अपने सुबेदार को, राजा को, जो माई बाप मान के बैठे हुए थे, अब उन लोग, लोग के जो है, वो दिमागों में जागरिती आनी शुरू हुई कि नहीं, माई बाप वाला सीन जो है, ये गलत है, ये churches, ये मंदेर, ये मस्जिदें, ये mass population को कंट्रोल कर रही है, लोग को ये बाते समझ आने लगी, और ये जो mass population को कंट्रोल करने का काम है नहीं, इससे पहले फाइदा उठा रहे थे कौन, monarchs, aristocrats, बड़े जमीदार, और अब इससे फाइदा उठा रहे है, merchants, ने capitalist और नया जो, न कि पहले monarchs जो हैं, वो फाइदा उठा रहे थे, और अब merchant फाइदा उठाने लगे हैं, ठीक है, इसका मतलब जो है वो, जो जितने भी ये services हैं, ये public की होने चीए न, आप public का, पहले monarchs, aristocrats, जमीदार, public का फाइदा उठा कर, public, यानि कि जनता जो खेती बाड़ी कर रही ह है, उससे जो revenue निकलता था, उससे ही तो आपका भोग विलास चल रहा था, monarchs, aristocrats, जमीदारों का, अब वही जनता जो आपके factoryों में काम कर रही है, मर रही है जो, उसी से ही आपका मुनाफा हो रहा है, that means, जो actual काम है, वो कौन कर रहा है, जनता कर रही है, सो जनता का जो है हो सबसे जादा मुनाफा होना चाहिए, यहीं सही हमें socialism, communism की भावनाएं, या socialism और communism की ideologies निकलती भी नजर आएंगी, after industrial revolution, आगे हम पढ़ेंगे, काल माक्स के बारे हम पढ़ा हूँगा मैं आपको, ठीक है, लेकिन different ideologies, अभी केवल different ideologies तक छोड़ देते हैं, उनका नाम जो हो आगे हम जिकर करेंगे, बोथ हिन इंडिया, भारत में भी और कैसे यूरोप में शुरुआत हुई और भारत तक पहुंचा, वो नया ideologies का trend, ठीक है, उस पर आगे हम further detail में sessions लेंगे, next देखिएगा, decline of feudal society and the advent of equalitarian paradigm, देखिए, सुनने में कहने में बहुत अच्छा ल नई जो economic class उबरी थी society में, क्यों, because prior to the renaissance period or prior to industrial revolution, यूरोप की society में जो elite class थे, वो थे वहाँ के monarchs, फिर उसके बाद वहाँ के aristocratic class या वहाँ के landlords या जमिदार, ठीक है, लेकिन industrial revolution की वज़े से एक merchant की class भी develop हुई थी, नए merchants आ गये थे, नए बहुत सारे जो है वो traders, नए shippers आ गये थे, ठीक है, नए colonialist आ गये थे, नए जो है वो farmer जमिदार ही खटा हो गये थे, नए landlord आ गये थे, so that means society में अब एक ऐसा नया वर्ग आ गया था, जो directly challenge करना थे aristocrats को, या monarchs को, और कई समय पर तो royal families aristocrats से जादा अमीर हो गये थे, ये merchants, इसलिए aristocracy को बरकरार लिए merchant से समझोता करना पड़ा, hence the glorious revolution, और चुपचाप जो है वो Britain के aristocracy को मानना पड़ा गई, चलो जी सरकार जो है वो आप लोग चला लो, हमें केवल आप एक जो है वो nominal head के रूप में, या एक at least हमें graceful title जो है वो बरकरार रहे हमारा lords वगरा का, लेकिन फिर भी काफी हद तक military aristocracy पर उनका control रहा, जो मनार्की है या aristocracy है उनका, ठीक है काफी हद तक रहा, वो धीरे धीरे हटा, लेकिन काफी हद तक रहा उनका control, ठीक है, लेकिन यहाँ पर basic point जो मैं आपको establish करना चाता हूँ, वो ये है कि feudal society कि इस तरह घटी, पहले क्या थे, aristocratic जो lords थे, मोनार्की जो थी, वो एक feudal system था यूरोप में, उसका decline हुआ क्योंकि जो merchants class जो नहीं उभर के आई, जो नए traders उभर के आई, industrial revolution से, वो उनसे ज़्यादा rich थे, और यहाँ पर clear हो गई बात कि royal descendants होना या church जिसको provide कर रहा है, चर्च, यानि कि Catholic Church की बात तो Protestant Church ने मान निमना क क्या रहा था कि, राजा के बाद, राजा का बेटा ही जो है, वो मतलब, supremia apex authority रहेगा किसी nation की, वो बाते लोगों ने defy करनी शुरू कर दी, ठीक है, तो merchant class जो भर रहा था, वो socially भी, politically भी, और economically तो obviously वो, जो मोनार्की लिए, जो feudal laws हैं, उनसे strong था, इसलिए यूरोप में feudatory system जो है, वो कमजोर हो गया, और जो merchants है, वो मजबूत हो गया, तो जो feudal या जो lot और जो aristocracy है, जो feudal laws है, उन्होंने अपना system बरकरार रखने के लिए, एक समझाता किया इन merchants के साथ, और हमें, एक बहुत peaceful सी जो है, वो glorious revolution देखने को मिले, इंग्लेंड में, जिससे हुआ जो है, देखे, glorious revolution is obviously prior to industrial revolution, लेकिन industrial revolution से पहले ही merchant class मजबूत हो चुकी थी, industrial revolution से तो उसमें amplification आया, ठीके, तो industrial revolution आने से पहले ही merchant class ने अपने pair जो है, वो England की political order पर जमा लिये थे, not just England, लेकिन यूरोप में भी यही, बाकी के यूरोप में भी यही trend follow हो रहा था, so feudal laws जो ह नीचे आये शक्ती में और उसकी जगाए एक नया merchant class जो है, वो डबलप हुआ, लेकिन जनता को manipulate करने के लिए, एक शब्द यहाँ पर देखे, use किया गया है, equalitarian paradigm बना, देखे, कुछ हद तक equalitarian paradigm था भी, क्योंकि पहले यह जो है, जो Catholic चर्च है, उसने यह भावना लोग के मन में डाली हुई थी, कि जो जो चली आ रहे ही royal lineage है, जो aristocratic class है, वही जो है, वो शाशन कर सकते हैं, लेकिन अब lord का जो title है, वो जमीन acquire करके, वो पैसा acquire करके भी लिया जा सकता था, यानि कि जो royal order है, उसमें आप शामिल हो सकते हैं, यानि कि जो ruling, जो class है, उसमें आप शा equalitarian paradigm आया, equal किसके, equal ruling, elite, aristocratic, जो noble, या जो चली आ रहे ही royal lineage है, उसके बराबर, ठीक है, तो यहाँ पर आपके लिए सवाल ये है, कि क्या सभी, क्या सभी उस equalitarian paradigm में, equalitarian paradigm क्या सभी के लिए था, राइट, क्या सारी जनता बराबर होगी थी, नहीं, जवाब आपके लिए बिल merchant class, जो नया social order develop हुआ था, जो कि economically strong या बराबर था, already existing aristocratic landlord, या जो monarchical class उससे, तो उनके बीच में बराबर ही आये थी, जो peasantry थी, वो पहले भी पिस रही थी, और वो आज भी, old order में भी peasantry का बुरा हाल था, और new order में भी peasantry का बुरा ही हाल था, उनके लिए कोई change नहीं नहीं आया था, right, next चीज देखिएगा, increased awareness among women for their rights, ठीक है, अब women में obviously, देखिए मैंने आपको बताया ना, कि एक shed के नीचे काम करना शुरू किया, और जो capitalist है वो कह चाता है, सबसे कम से कम जो है, वो लागत लगा कर जाद से जादा profit मिले, तो बच्चों को और महिलाओं को उस factory में काम करवाना, क्योंकि hard labor तो है नहीं, factory का काम basically hard labor नहीं होता, लेकिन monotonous काम होता है, आपको एक ही चीज बार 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 करनी होती है, so that means वही, मतलब machine handling या tool को handle करना, जो है, वो एक महिला भी सीख सकती है, obviously एक बच्चा भी सीख सकता है, एक पुरुष तो करी रहत रखा जा सकता था, और महिलाएं और बच्चे जो है, वो पुरुषों के मुकाबले, कम आये मिलने पर, जादा घंटे काम कराने पर, उतना उस level का विद्रहों भी नहीं कर सकते थे, उनके विद्रहों को कुछलना भी आसान था, यानि उनके agitation को कुछलना भी आसान था, so म महिलाओं का exploitation हुआ बहुत बड़े लेवल पर, भले ही महिलाओं की हालात, cottage industry में जब वो काम कर रही थी, उससे relatively बहतर हुई, लेकिन पुरुष जो फैक्टरी में काम कर रहे थे, उनसे उनके हालात बुरे थे, प्लस महिलाओं को हर तरीके का discrimination जो है, वो irrespective if they are working on equal standard, बरा पुरुषों से उसके अलावा उनको जो है वो और भी बहुत सारे benefits जो है वो नहीं दिये गए, इससे एक woman right की जो है भावना उबर के है कि अगर महिलाओं capitalist economy या industrial revolution में पुरुषों के बराबर का जो है वो अगर मतलब भागीदारी दे रही है, तो पुरुषों के बराबर rights जो है वो woman को भी होने चाहिए, obviously, तो यहाँ पर woman right activism जो है वो हमें सबसे पहली बार नजर आता है, so this is also a byproduct of industrial revolution, यह बात भी हमें ध्यान रखनी है, next is rise of the trade union emergence of concept of democracy and liberalism to the new, to name a few of them, right, rise of the trade unions emergence of concept of democracy and liberalism, trade union, अब देखिए, अब ऐसा नहीं है कि महिलाओं का ही दमन हो रहा था, दमन सभी तरह के levers का हो रहा था, सभी तरह के levers में महिलाओं और बच्चों का जादा दमन हो रहा था, लेकिन दमन, यानि की oppression जो है, वो सभी levers का हो रहा था, सभी levers को जो है, वो exploit किया जा रहा था, उनकी हालत बच् बत्तर नहीं आज मैं आपको बताऊंगा कितनी बुरी हाल हती ठीक है आज उसी पूरे चीज़ को हम गवर करेंगे लेकिन यहां से हुआ क्या कि धीरे धीरे देखिए उन हजारों लेवर को कंट्रोल करने के लिए अब सभी के सभी लेवर तो skilled नहीं हो सकते ना उनमें से इंजेंट्री यह unskilled labor के साथ जुड़कर अगर विद्रो कर देता है management के खिलाफ तो management जो है वो unskilled labor को तो replace कर सकती है नए labor ले आएगी लेकिन जो skilled labor है उनको कैसे replace करेंगे skilled labor बनाने के लिए और capital invest करना पड़ेगा और वो capitalist economy के जो उनके rule है उनकी जो guidelines उसके खिलाफ है क नए capital investment नहीं करना कम से कम investment में जादा से जादा फाइदा निकालना है ठीक है so that means हमें यहाँ पर इस तरह के skilled labor की leadership में हमें ऐसे trade unions ऐसे जो है वो labor unions बनते होई नजर आए जिन्होंने labor पहली बार ऐसे labor unions बनते नजर आए जिन्होंने labor के हक के लिए जो है वो आवाजे उठा activism नजर आया industrial revolution की वज़े से हमें क्या नजर आया world trade तो obviously जो है वो बड़ा ही लेकिन colonization भी बड़ा और ideologies का आदान परदान भी हुआ पूरे विश्व में so इनी सारी चीजों को अब हम detail में समझते है यह basic introduction था कि आज हमें क्या-क्या पढ़ना है ठीक है और background I suppose आपको thoroughly prepared है कि background में हमारा industrial revolution कैसे आया renaissance क्या था वो सारी चीजे मैं यह मान के चल रहा हूं कि आपने पिछले sessions देखे हूंगे और वो सारी चीजे आपको पता हूंगी तो if you have stumbled upon this session के आप एकदम से session पर पहुँच गया है पिछले sessions नहीं देखे है so make sure you watch all those sessions तभी आप जो है वो मेरे आगे के sessions के साथ connect कर सकेंगे बहुत जरूरी है मेरी जो मेरा जो पढ़ाने की philosophy है मेरी जो मेरी जो पढ़ाने की techniques है वो बहुत important है वो क्योंकि अगर आप मेरा कोई एक session देखेंगे ना तो आप connect नहीं कर पाएंगे क्योंकि अगर आप regularly follow कर रहे है ना so you can vouch for this right आप समझते होंगे कि एक session से आप नहीं समझ पाएंगे उसके बाद आप किसी भी examination में बैठ हो मैं बोल रहा हो ना कोई भी एक दिविसी examination हो या अगर आप UPSC का मेंज लिखने जा रहे हो हर जगा आप एक बार ना experiment करके देखिए साथ दिन तो invest कर सकते हैं ना आप ठीक है साथ दिन आप मेरे sessions देखिए कोई भी एक topic मान लिजिए modern उठाइए modern में अगर मान लिजिए आपको गांधी जी के period की जितनी भी जो है जो भी क्या बोलते है agitations हुई है उनसे related जो भी topic है उनको साथ दिन में पढ़िए और फिर answer rating करके देखिए क्या आपकी answer rating में increment या आपको बढ़ोतरी या improvement नजर आई या नहीं ठीक है खेर आगे बढ़ते हैं next आएगा आप economic impact समझते हैं क्या है पहले हमने introduction देखा कि किस तरह के impact होने जा रहे हैं अब हम एक एक करके सब को explore करते हैं so industrial revolution का economic impact पढ़ते हैं सबसे जरूरी देखिए economy पे मैं बार बार force डालता रहता हूँ क्योंकि हम जो है वो बहुत naive हैं आम जनता बहुत naive होती है हम नहीं समझते हैं कि economy पर ही nation run कर रहे है economy पर ही यह जो economic system developed है पूरा इस समय global trading का अगर आप इस पूरे economic system को समझ गए ना तो आप political system भी समझ जाएंगे आप social system भी समझ जाएंगे क्योंकि जो क्योंकि हम प्रेफरेंस नहीं देते economy subject को और यही जो है वो capitalist की सबसे बड़ा मतलब उनको इस चीज़ का सबसे बड़ा लेकिन बहुत ज़ादा फाइदा है कि जो आम जनता है वो किस चरह की economy चल रही है उस पे ज़ादा ध्यान देता ही नहीं है ठीक है तो आम जनता या हम जो मतलब third world country खास का जैसी third world country के जो हम हमारी जो population है हम economy को या जो global level की जो economy है उसको हम अच्छे से नहीं समझ सकते है चाइना जो कर रहा है वो क्यों कर रहा है यूएस और चाइना के जो है वो economic interest में conflict क्यों है USSR की position क्या है यूरोप जो है वो क्यों कमजोर है Australia जो है वो Southeast Asia के साथ क्या कर रहा है इसारी चीज़े हमें समझनी पड़ेगी एक global perspective generate करना पड़ेगा तब ही समझ रहे है भारत superpower केवल भाषणों से नहीं हो जाएगा ठीक है इन छोटी छोटी चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा आम जनता को एजुकेट करना पड़ेगा आम जनता को जब तक आप नहीं सिखाओगे ना global order क्या है नया order क्या है आम जनता को जब तक आप नहीं सिखाओगे कि दुनिया किस तरह चल रही है भारत superpower कैसे बनेगा क्या भारत superpower केवल कहे देने वरसे है या नई website पे photos डाल देने वरसे है नहीं तभी भारत ग्लोबल चकती है ये बात मेरी आज समझ आएगी आपको हो सकता है आज से पांच साल बात समझ आए दस साल बात समझ आए लेकिन मैं नहीं चाहता कि देर हो जाए समझने में आपके ठीक है next देखिएगा economic effects पहला point है the industrial revolution led to an exponential growth in the number of factories and industrial installations by incorporating the latest inventions resulted in increased production तो ये चीज़े हम already established कर चुके है ठीक है industrial revolution से क्या हुआ production increase हुई obviously और वो production कैसे increase हुई manual labor से machine labor आया machine labor भी किस तरीके का जो जादा से जादा production दे यानि ऐसे नहीं है कि machine बना दी तो चलो ठीक है क्योंकि आज जो computer हमारी jam में fit हो जाता है cell phone के रूप में android devices के रूप में यही computer पहले बड़ी-बड़ी building के बराबर हुआ गरते थे so not just because machine आ गई तो production बढ़ गई लेकिन नई नई जो है वो machine जादा efficient machine जब धीरे-धीरे machine की efficiency बढ़ती गई latest inventions की वज़े से production जो है वो बढ़ता गया so industrial revolution increased the production दो चीज़े हम समझ गए ठीक है यह कैसे हुआ है latest invention से ठीक है तो यह जो keywords है आपके दिमाग में एकदम मतलब बसे होने चीए है keywords तो next देखेगा increased production was channelized to various market across the world which led to a jump in the quantum of trade volumes across the world which started yielding huge profits towards the industrialized nations देखेगा मैं आपको बता है न यूरोप में production बढ़ गई तो यूरोप में तो surplus हो गया तो वहां के तो market होने लगे crash इसलिए colonize करना उनके लिए आनिवारे हो गया colonize किया गया भारत पहुंचा गया तो देखा था भारत में अमीर लोग ही बहुत है इन्होंने जो colonies को acquire किया उन colonies पर जब इन्होंने समान डंप करना शुरू किया तो बहुत profit हुआ इने so market तो आपको समझ आ है ना मैंने तीन चीज़े बताई थी न आपको पिछले session में क्या-क्या raw material, capital और market raw material, capital और market capital में क्या-क्या आता है आपका money, land और labor raw material और market ठीक है, money, land, labor और money से जो है वो technologies खरीदी जाती है तो capital क्या basically money से आप invest किसमें करेंगे, land पर करेंगे labor पर करेंगे और technology पर करेंगे raw material को extract कैसे करेंगे, technology से ठीक है, raw material से capital को कैसे connect करेंगे, अपनी factory को कैसे connect करेंगे transportation से, so train आई तो transportation जो है वो सुद्रिड हुआ, steam engine बना, तो ships जो है वो तेजी से अब तेजी से क्या है, factory से जो है हो, market तक पहुँच सके, तो ये सारी चीज़े पिछले session में मैंने cover करी है, I hope आपको समझ आए होंगी है, ठीक है खेर तो पहली चीज़ हम समझ गए industrial revolution, latest inventions increased production, दूसरा point क्या है, increased production was channelized to various markets, अब ये बढ़ा हुआ production कहां गया, various market में पहुचा, across the world jump in the quantum of trade volumes, trade volume जो है वो बढ़ गया बहुत ज़ादा, yielding huge profits और जिससे क्या हुआ, profit जो है वो बढ़ा है, obviously ये चीज़ हम समझते है ठीक है, next point है now the prices of various factory made products started falling due to increased competition, देखिए अब देखिएगा जो already existing colonies थी, वहाँ पर मैं colonization को समझा रहा हूँ ऐसा नहीं है कि के वो ये उरोप में production बढ़ा, तो ये उरोप में ही बेचा उन्होंने, तो prices जो है वो गिर गया, या competition जो है वो stiff हो गया, ठीक है industrial revolution आने से पहले colonies established हो चुकी थी, सो जब industrial revolution आया और भारत में colony established थी, तो भारत में भी एक तरीके का stagnant situation बनने लगी ठीक है, तो जो already existing colonies थी, उनसे भी काम नहीं चल रहा था ठीक है, उन already existing economy या जो already markets है, उनमें भी products का इतना surplus ही खटा हो गया की prices जो है, वो गिरने लगे, to survive in the competition environment, the factories need to fed continuously with large quantities of cheap raw material, which led to increased exploitation of natural resources, sourced both from within the country and from abroad, या colonies देखेगा, बहुत ध्यान चे समझ जी गया की पहले जो है, वो ब्रिटेन ने क्या किया, ब्रिटेन का example लेकर चलते हैं, बाकी सब colonies के लिए हम जर्नली मानेंगे, ठीक है ब्रिटेन ने भारती ओप महादीप में आया as a trading company सबसे पहले उन्होंने अपने economic interest दिखाए, भारत से तैयार समान ले गए यूरोप में जाकर बेचा, ठीक है, ये बात हम समझगे, धीरे धीरे उन्होंने भारत पर जो है वो अपना economic control बनाया, industrial revolution आया यूरोप में, उन्होंने अपने भारत की जो policy है switch कर दी, अब भारत से वो कच्चा समान ले जाने लगे यूरोप, यूरोप में process करके, वो भारत में बेचने लगे ठीक है, अब वही काम जो है, वो भारत में बेचने का France ने भी किया, Germany ने भी किया, और not just India लेकिन South East Asia, Africa, China, जहां जहां पर North America, South America जहां जहां पर colonies थी in European countries की, उन्होंने अपना समान dump करना शुरू किया, देखे, पहली बार economic stagnation आया था, जब colonies जहां वो जादा नहीं थी, या colonies पर political control नहीं था, इन European शक्तियों का, जब industrial revolution का initial boom आया था, तब आया था stagnation, और दूसरा stagnation तब आया, जब उन्होंने colonies को acquire कर लिया, ठीक है, 1833 के बाद भारत को पूरी तरह से acquire कर लिया ना, ठीक है अंग्रेजों ने, और उसी तरह France ने, Spain ने, Portugal ने, Dutchess ने, Switzerland ने, Germany ने, अपनी अपनी colonies को पूरी तरह politically acquire कर लिया, और वहां पर वो अपने product को dump कर रहे हैं, एक दूसरा economics जो है वो product dump किया, लेकिन, फिर से जो है, वो stable, stable हो, या, फिर से जो है, वो stagnant हो गई economy, अब फिर से जो है, वो industrial revolution में बूम लाने के लिए, उन्होंने, जो production cost है, उसको घटाने के बारे में सोचा, या throughout the process भी वो production cost को घटाने के बारे में ही सोचते रहे, सो production बढ़ाना, colonies, market को expand करना, जाद से जादा market पर अपना political control होना, ये सारी चीजों के साथ साथ, cheap से cheap raw material, cheap से cheap labor, cheap से cheap technology, यानि कम से कम capital invest करना पड़े, इस sphere में भी जो है, वो industrial revolution ने उतना ही ध्यान दिया, जितना ध्यान, जो भी capitalist हैं, या जो भी colonist हैं, imperialistic शक्तियां हैं, उन्होंने political control gain करने को दिया, या अपने market को expand करने पर दिया, दोनों चीजों पर बराबर ध्यान दिया हुन्होंने, तो result में हमें क्या नजर आया, हमें result में नजर आया, ऐसी technologies जिससे production की cost घट गई, ऐसी technologies जिससे cheap quality का labor, cheap quality का raw material इनसे जो है, वो product को produce किया जा सके, ठीक है, तो आज के date में, अगर आप किसी भी product को इस्तेमाल कर रहे हैं, और अगर आप कहते हैं कि आज से 20 साल पहले, इस product की quality अच्छी थी, तो ये रहा आपके सामने live example, ठीक है, मुनाफ़े को बढ़ाने के लिए product की quality घटानी पढ़ती है, तभी तो मुनाफ़ा बढ़ेगा ना, क्यूंकि raw material में, labor में, या जितने भी ingredients लगते हैं उस product को produce करने में, उसकी overall quality घटेगी, तभी उस capitalist की क्या बढ़ेगा, मुनाफ़ा बढ़ेगा, तो अगर आप आज बैठे हुए, या, अगर मान लीजिए, आप मेरी age group के हैं, या हमसे जो एक generation ऊपर के लोग हैं, या दो generation ऊपर के लोग हैं, या आपके अगर parents हैं, तो उनसे पूछिएगा कि उनके जमाने में, कोई भी अगर product जो आज तक चल रहा हो, ठीक है, तो सोच के देखिएगा, शतरवी शताब्दी से अठारवी शताब्दी यानि 17 से 18 और 18 से 19 में जो चेंज आया, 19 से 20 में जो चेंज आया, किस सरा quality over the period घटती चली आई है, ठीक है, इसका मलब यह नहीं है कि increase नहीं हुए, बहुत सारे ऐसे like automobiles है, पहले automobiles जो है, वो technologically बहुत sound नहीं थे और जो safety wise बहुत weak थे, आज की जो automobiles है, they are practically unbeatable, right, जो आज की जो automobiles है, वो 50s या 70s की automobiles से जो है, वो काफी आगे हैं, काफी बहतर हैं, लेकिन और बहुत सारे, simple सी बात है textile, textile अगर आप आज से 20 साल पहले का textile जो आप देखेंगे तो बहुत बहुत बहुतरीन quality, आज का जो cotton है, वो आपको उतनी अच्छी quality का नहीं मिलेगा, वही जो quality में decrease आया, ठीक है, यह मैं आपको समझाओंगा, globalization की वज़े से किस तरह भारत में भी चीजों की quality खराब हुई है, इसको हम आगे आके समझेंगे, ठीक है, जब मैं आपको post-independence समझाओंगा, तो वहाँ पर भी economic impact जो समझाओंगा मैं आपको, तो यह market में transformation, ठीक है, चीप quality का समान तयार करने की जो होड लगी भारत में, वह चीज़े में आपको समझाओंगा, लेकिन वह अभी कहां हो रहा है, वह अभी हो रहा है, यूरोप में इस समय, ठीक है, क्यों हो रहा है वो, जो second phase है, economic stagnation का, उसको overcome करने के लिए, ठीक है, अब देखिए, natural resources को exploit किया जाना शुरू किया गया, पहले, coal को को कोक में convert किया जाता था, और फिर उसको use किया जाता था, ठीक है, अब कोशिश की गई, कि, सबसे सरस्ता coal जहां से मिले, उसको उठाओ, उसको जलाओ, और काम चलाओ, ठीक है, नेक्स देखिएगा, increased wealth generation led to the development of more and more cities, and development of transportation and communication systems across the length and breadth of the nation, ठीक है, देखिए, अब economic effect में दूसरी चीज़ एक और हुई, कि नई cities डेवलप हुई, बहुत सारी नई cities डेवलप होती हुई नज़र आई, ठीक है, obviously, क्योंकि नए factories देखिए, जहाँ पर नए factories डेवलप हुए, वहाँ पर जो है, वो लोगों ने आना शुरू कर दिया, दूर पार के, मतलब जितने भी यूरोप की बात कर रहा हूँ, या United State of America की बात कर रहा हूँ, दूर पार के गाहों के जो लोग थे, उन्हों ने इन फ merchants ने वहाँ पर अपने जो है, वो अपने institutions और और जो भी institutions वो establish करने लगे, वहाँ की जो existing government है, उसको देखा कि यहाँ पर population बढ़ गई है, तो यहाँ पर administration भी हम सुदरिड करने ही कोशिश करते हैं, तो इस तरह धीरे धीरे city development होता है, ठीक है, तो city development भी जो है, वो एक बह followed by influx of rural population, नई cities बनी, नई factories बनी, तो rural population का influx हुआ to these cities in search of jobs and better living, देखे, नई factory बनी, उस पर मजदूर आए, उन मजदूरों ने रहना शुरू किया, उस factory के आसपास, market डबलप हुआ, धीरे धीरे एक city बनने लग गई, अगर एक city बन गई, तो और दूर पार के जो यह सुनने माया है कि हमारे असपास एक नई city बनी है, महाँ पर नई factory खुल गई है, चलो काम करें, तो धीरे धीरे क्या हो रहा है, यहाँ पर cheap labor का influx बढ़ता जा रहा है, और city का जो expand, city जो है, वो expand करती जा रही है, बोथ in terms of population as well as infrastructure, ठीक है, बढ़ता जा रहा है city का, next point देखेगा, development of trade activities had to be necessarily supported by an improved and efficient banking system, which in turn was sustained by the huge profits, which the trading exercise generated, एक और नया, एक और जो है, वो नया economic impact यह पड़ा कि हमें एक नया improved banking system मिल गया, 1694, इंग्लेंड में जो है, वो England का जो bank बना, ठीक है, उसके बाद मैंने आपको बताया, कि किस तरह आगे आने वाले कुछ सालों में, banks की संख्या जो है, वो 4 गुना, 6 गुना बढ़ गई, ठीक है, तो banks, जो है, मतलब हर शहर में banks ही bank खुल गई, इसका मतलब यह है कि, बहु बहुत सारी industries बन गई थी, बहुत सारी, ठीक है, तो एक नया banking system भी हमें develop होता हुआ नजर आया, किस की वजए से, industrial revolution की वजए से, इस वार था, इकॉनमिक इंपक्ट्स, नाव लेट अस स्टेदी अबाट अर्बन इंफरस्रुक्चर, नाव अर्बन इंफरस्रुक्चर के स क्या हुआ, बेसिकली अर्बन इंफरस्रुक्चर का कलाप्स हुए, ठीक है, जो already existing पुरानी cities थी, वो पुरानी cities, they were not designed, राइट, वो designed नहीं थी, वो planned town नहीं था, यह planned cities नहीं थी, and those cities were not capable of holding such large population, लाखों में अगर लोग आकर अगर बसना शुरू कर देंगे, तो उस जो इंडस्ट्रीज की वजह से, जो wastage प्रडूस हो रहा था, not just industrial waste, लेकिन जो इंडस्ट्रीज में, जो इतनी बड़ी संख्या में मजदूर रह रह रहे थे, उनका जो wastage था, उस wastage का management, उन cities की बसका नहीं था, जो already existing cities थी, क्योंकि they were not prepared, simple सी बात है, जो already existing cities थी, उन्हो revolution was unprecedented, तो उस तरह का drainage system, उस तरह का waste management, उस तरह का police system, उस तरह का education system, उस तरह का hygiene and sanitation system, उस तरह का governance, administration, postal, communication, ये सारी चीज़ें जो है, वो थी ही नहीं, ठीक है, तो जब नई cities develop हुई, जिनको proper sanitation, proper transportation, proper communication, proper police service, proper education, proper market, proper जो है, मतलब irrigation, ये सारी चीज़ें चाहिए थी और नहीं थी वहाँ पर, तो obviously हुआ क्या, वही सब समस्याएं जो शहरों में होती हैं, वो समस्याएं हमें देखने को मिली, और जो already existing शहर हैं, वो तो collapse हो ही गए, लेकिन जो नए शहर बने, वो भी जो है, वो progressive नहीं थे, वो भी ध बने infrastructure क्या हुआ हैं पर ठीक है, पहला point देखेगा, with the influx of laborers to the cities from countryside, the population of cities grew by leaps and bounds, so that between 1800 and 1850, the number of European cities boasting more than 100,000 inhabitants rose, right, 1800 से 1850, यानि की 19th century की जो शुरवाती decades हैं, वहाँ पर, ऐसे बहुत सारी cities जो है, वो सामने आई, जिनकी population एक लाग से जादा है, जो की नहीं केवल Europe, लेकिन एशिया के अन्य जो है, वो बड़े शहरों ने ऐसा भी तक नहीं देखा था, ठीक है, भारत में ऐसी cities थी, जिनकी population एक लाग से जादा हो, लेकिन जिस level पर, क्योंकि भारत में कुछ cities ऐसे थी, दिल्ली हो गई, बंगाल के कुछ ऐसे शहर हो गए, जिनकी population इतनी जादा थी, medieval समय या, early modern period में, लेकिन, इंग्लेंड में जो बहुत सारी ऐसी cities डेवलप हुई, जिनकी population इतनी जादा है, this was unprecedented, तो इतने जादा populous शहरों का administration, जो है, वो balanced administration रखना, बहुत मुश्किल हो गया, अंग्रेजी government के लिए, और एक ऐसी अंग्रेजी सरकार, जो की merchants के द्वारा dominated है, और जिसका sole purpose है अभी फिलहाल, merchants का फाइदा निकालना, so they were not very concerned about labors, धीरे धीरे labors के तरफ उनका concern बढ़ा, ठीक है, वो भी क्यों बढ़ा, क्योंकि जो merchants है, उनको अपना, जो process है, पूरा manufacturing का, वो smooth क्योंकि वो फिर strike भी करेंगे, वो सारी चीजे भी होंगी, तो अपना जो है, वो उनका process smooth चलता रहे, इसलिए, लेवर्स का जो है, वो थोड़ा general benefit करना, वो merchants के हितमे था, इसलिए उन्होंने थोड़ा-थोड़ा ध्यान देना शुरू किया, ठीक है, खेर, With such enormous growth of population, within such a short span of time, the urban infrastructure collapsed, as the cities were not planned to accommodate such huge hordes of population, we have already established this, next point, there were no plans, no sanitary codes, no building codes, controlling the growth of English cities, right, no plans, no sanitary code, no building code, आज जो भारत के कई शहरों में, ठीक है, ये code है, कि आप जो है, वो जो domestic, या जो आपके residence की जो building है, वो केवल इतना ही मंजिला बना सकते हैं, इतनी आपको गहरी नीव डालनी पड़ेगी, इस तरह का आपको सरीय इस्तमाल करना है, ये आपको concrete इस्तमाल करना है, इस तरह के लिए presently जो है, वो rule है, कि इतनी जो है, यहाँ पर ventilation होना चाहिए, इतनी light होनी चाहिए, security के लिए, मतलब सारे security के measures आपको लेने हैं, तभी आपको license मिलेगा, तो ये सारे जो है, वो present day में कानून बने हैं, लेकिन जो शुरुवाती industrial revolution था, nobody was concerned about the general welfare of the labors, right, because merchants और जो ruling class है, उन्होंने तो मिलकर ये फैसला कर लिया था, कि हमें केवल अभी production बढ़ाना है, ठीक है, हमें केवल अभी production बढ़ाना है, और production बढ़ाने के लिए हमें cheap से cheap करना पड़ेगा, ठीक है, हमें cheapest जो है, वो use करना है, किस चीज़ का, administration भी हमारा cheapest होना चाहिए, ठीक है, और factories की तो बात हम करेंगे नहीं, ठीक है, अभी हम शहरों की, शहरों की बात करते हैं, ठीक है, urban population की बात कर रहे हम, तो शहरों में कोई भी किसी भी तरह का sanitation का code नहीं है, कि कहां पर कूड़ा फैका जाए, कहां पर ना कूड़ा फैका जाए, तो लोग घर से बाहर कूडा फैक कहीं भी तो हमें धीरे धीरे जो है वो कचरे के धेर में बदलते हों नजर आई European शहर खासकर इंग्लेंड के दे लेग्ड एडिकवेट हाउजिग एडिकेशन और पुलिस प्रोडेक्शन फोर्ड इन पूर्ड इन फॉर्ड इन फ्रॉम ने जो इतना बोस्ट किया या अंग्रेज़ों की बात करें वो जो इतना मतलब भारत में आकर फैलते थे कि हम इतने civilized है ये हैं वो है industrial revolution के समय नजर आ गया था वहाँ पर कि civilization जो है वो उनकी collapsed है ठीक है they were not civil वो अपने मुनाफ़े के लिए सब कुछ कर रहे थे and this is not this notion कि अपने ही मुनाफ़े के लिए सब कुछ किया जाए this is not exclusive to England only ठीक है यूरोप Asia भारत हर जगा जहां पर भी इनसान जो है वो शाशन में है शक्ती में है इनसान की natural tendency है अपना मुनाफ़ा जादा से जादा हो ठीक है बनोवलेंस बहुत कम देखने को मिली भारत की जो शुरुवाती सरकार है ना उन्होंने बहुत काम किया बनोवलेंस के लिए वो एक बहुत बनोवलेंस जो है वो शुरुवात में जो सरकार रही उन्होंने काफी कोशिश करी बनोवलेंस as well as भारत की economy को revive करने में एक balance create करने में तो भारत की सरकार भारत present day की भारत की सरकार भी या पिछले 20 साल की भारत सरकारे भी कोशिश तो उनकी overall कोशिश ही रहती है कि एक balance बना रहे benevolence as well as अपने political economic gains में ठीक है लेकिन जो capitalist है वो धीरे धीरे हावी होते हुए हमें नजर आते रहे हैं ठीक है ये ये रीत है ये जो है वो पूरा का पूरा system ही capitalism का ऐसा developed है कि over the period ऐसा ही होना है भारत जैसा देश जो 70 ही 70-80 साल नहीं हुए जिसको आजाद हुए ठीक है तो उसके साथ अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो ये ऐसा नहीं है कि this is a global phenomenon हर देश में हुआ capitalist ने जो है वो overpower कर ही लिया existing government structures को ठीक है खिर उस पे हम आगे जो है वो मैं आपको मैं तभी जो है वो present day government economic political scenarios पे comment नहीं करता हूँ क्योंकि पहले मैं चाहता हूँ कि मैं अपने sessions के मादम से वो global perspective आपका generate करूँ एक बार ठीक है एक बार हमारा global perspective generate हो जाए उसके बार discussions करने में भी मज़ा आएगा जो मैं बाते बोलूँगा आपको वो समझ भी आएगी अभी मैं अगर आपको बाते बोलूँगा और आपको वो समझ ना है तो कोई फाइदा नहीं है इसलिए मैं चाहता हूँ पहले मैं world history करा हूँ उसको जब मैं contemporary लेकर आऊंगा ना 21 शताबदी तक मैं जब सारे सिस्टम को लेकर आऊंगा जब सब कुछ इखटा हो जाएगा सारी चीज़ें आपको समझ आ जाएगी यानि कि renaissance ठीक है उसके बाद industrial revolution हम समझ रहे है मैं आपको capitalism, colonization जो हुआ है विश्वयुद जो हुआ है उसके बाद cold war हुआ है globalization फिर जब हम 21 शताबदी में अंटर करेंगे ना तब जब आपके पास जो collective information इखटा होगी उसके बाद आजादी के बाद जो शुरुआती governments रही उनके क्या फैसले रहे और भारत के political scenario के बारे में ठीक है world history को भी किस्वी century तक और भारत के जो political scenario है उसको भी जब मैं किस्वी century तक लेकर आऊँगा तब हम जब इखटा करके देखेंगे इन दोनों चीजों को तब जो हमारा present day के political scenario तब हम जब अखबार खोलेंगे ना तब मैं जब आपको जो बड़े leading अखबार है उनकी जब headlines जब आपको समझानी शुरू करूँगा तब देखिएगा आपकी क्या समझ होती है ठीक है तो वो पूरा process है हम वहां तक पहुंचेंगे आप बस जुड़े रहिए मेरे साथ ठीक है मैं उस तरह की समझ आपकी develop करूँगा next देखिएगा अगला आता है हमारे पास point most of the unpaved streets had no drains and collected heaps of garbage ठीक है unpaved streets देखिए शहरों में पक्की सड़के बनना वो सब काम जो है वो बहुत बाद में हुआ ठीक है अब मुझे comment के मादम से बताईएगा कि किस किस जो है वो European उसका country बताना है किस country से belong करता है inventor ने सड़क बनाने का एक नया जो है वो method invent किया था उसका नाम क्या था और वो प्रेजेंट दे तक यूज होता है ठीक है उस विक्ति का नाम बताना है आपको next point देखिएगा workers lived in dark dirty shelters whole families crowded into one bedroom which led to epidemics cholera epidemics regularly swept through the slums of great britain's industrial cities ठीक है देखे factories बनी मजदूर आ गए बहुत सारे मजदूरों ने factory के आसपास जो पड़िया slums बना कर रहने शुरू कर दिया अब एक एक कमरे में अब गरीब इतने हैं कि वो जादा जो है वो बड़ी housing afford नहीं कर सकते तो एक एक कमरे में पूरा-पूरा परिवार रह रह रहा है ठीक है अब इंग्लेंड ही नहीं लेकिन इंग्लेंड के कई कई दूर क्षेतर से जो है वो लोग आकर रह रह रहे है प्रॉपर सैनिटेशन नहीं है ठीक है प्रॉपर जो है वो ड्रेनेज नहीं है प्रॉपर वेस्ट मेनेजमेंट नहीं है प्रॉपर कोई खाने पीने की नहीं है तो पानी आपका पल्यूट होगा उस पानी को अगर आप पीएंगे तो waterborne diseases होगी ठीक है waterborne diseases like cholera so cholera एक ऐसी बिमारी है या dysentery हो गई dysentery का आज हमारे पास ठोस इलाज है उस समय नहीं था या और भी बहुत सारी ऐसी बिमारियां है जो गंदे hygiene की वज़े से फैलती है तो जो इंग्लेंड की cities का जो slum है that was the very definition of गंदा hygiene ठीक है तो वहाँ पर बिमारियां फैलना not just बिमारिया लेकिन epidemics फैल जाना एक बहुत आम बात थी ठीक है सेकडों हजारों के साब से लोग मर जाए that was a natural phenomenon at that time ठीक है तो ऐसी condition में cholera जैसी बिमारिया लगातार जो है वो population को मारती जाए करती ती यही पर यह last point पढ़िएगा ठीक है last point क्या बोलता है in 1842 a British government study showed an average life span to be 17 years for a working class people in one large city compared with 38 years of nearby rural area average life span of 17 years 17 साल का average life span सोच के देखेगा केवल 17 साल के भीतर यानि की बहुत सारे लोग 11-12 साल पर भी मर जाते होंगे बहुत सारे लोग जो है वो 25-30 साल पर मर जाते होंगे और उनका average जो है वो 17 पर आकर जो है वो जोड़ रहा है that means आप यह मान के चलिए कि 30 से पहले पहले जितने भी बड़े large जो है वो England की industrial cities थी वहाँ पर 30 साल के अंदर अंदर एक बहुत बड़ा हिस्सा population का मर जाता हो था ठीक है तो एक बार सोच के देखिए क्या यह पूरा का पूरा system capitalist के फाइदे का नहीं है आपका मजदूर जो की जवान है और वो जवानी में भी मर जाए ताकि जब वो बड़ा हो उसको आपको ज़्यादा पैसे देना ही ना पड़े उनके लिए कितना फाइदे मंद है इसलिए उन्होंने यह system चलने दिया जब तक चल सकता है चलने दो जब protest unbearable हो जाएगा तब change ले आएंगे ठीक है उनकी strategy यह थी कि जब तक चल सकता है चलने दो जब सामने से labors का protest जो है वो हमारे लिए unbearable हो जाए then we will create some change या not just labor protest लेकिन political जो है वो pressure जब merchants और जो existing government structure है उस पे जब unbearable ना हो जाए तब जाकर वो change लाएंगे यही जो है वो capitalist economy का सरकार पर control है कि उनके जो oppressive measures हैं वो उनको तब तक नहीं change करते जब तक उनके लिए absolute necessary ना हो जाए वो भी अपने फाइदे के साबसे change करते हैं उसे और जनता को लगता है उनके लिए change किया गया है ठीक है so multi fold है आपको धीरे धीरे में वो सारे folds सिखाऊंगा समझाऊंगा उन सारी तहों के अंदर जो है वो हम जाक कर देखेंगे कि कितना जो है वो greed जो है वो भरा हुआ अंदर ठीक है so यह point हमारे लिए समझना बहुत important था है average lifespan 17 years और जो रूरल एरिया है वहाँ पर भी कुछ खास बड़ा नहीं है रूरल एरिया में average lifespan 38 years है ठीक है इसका मतलब यह नहीं है कि रूरल जो एरिया के लोग हैं वो संपन थे या वो अच्छे से जी रहे थे नहीं वहाँ पर 38 years है लेकिन जो शहरों में थे उनकी तो बहुत ही बुरी अलग थी क्यूं क्यूंकि जो slums थे great britain के वहाँ पर बिमारियां बहुत बड़े लेवल पर फैलती थी इस वज़े से average lifespan बहुत कम था और सरकार कुछ भी नहीं कर रही थी उसके लिए क्यूं क्यूंकि सस्ता मजदूर जो छोटी उमर का मजदूर है वो obviously उनके लिए सस्ता था इसलिए average lifespan बढ़ाने से होगा क्या average lifespan अगर बढ़ेगा मजदूर का तो इससे capitalist को घाटा ही होगा ना क्यूं क्यूंकि अगर average lifespan मान लीजे 40 साल हो गया तो जो adult हैं जो 21 साल के उपर के जितने भी मजदूर हैं उनको जादा तनख्वा देनी पड़ेगी और उनको जादा समय तक तनख्वा देनी पड़ेगी इसलिए average lifespan कम ही रहे यही फायदे में था capitalist economy का तो देख रहें इतनी greed है इंसान की जिंदगी उनके लिए एक जो है व पाड़ेगा और उन्होंने वो बदलाव कब तक नहीं लाए वो बदलाव जब तक उनके लिए absolute necessary नहीं हो गया ठीक है नेक्स देखिएगा emergence of new classes अब ने जो है वो समाज में वर्ग जो है वो डबलब होते हुए नजर आए आए उन नई classes के बारे में समझना शुरू करते है पहला point देखेगा though poverty gripped Britain's working classes the industrial revolution created enormous amount of money in the country देखिए अगर production बड़ा है तो मुनाफ़ा तो बड़ा है obviously लेकिन मुनाफ़ा किसका हो रहा है चंद मुठी भर लोगों का चंद मुठी भर जो capitalist है जिनोंने invest किया in factories में जिनोंने invest किया in technologies में केवल उनका फाइदा हो रहा है और उनका बहुत ज़्यादा फाइदा हो रहा है तो peasantry का तो obviously नुकसान हो रहा है तो समाज में एक बहुत clear जो है वो economic gap जो है वो नजर आ है इसका मतलब यह नहीं है कि economic gap जो है वो ancient medieval time में नहीं था लेकिन ancient medieval time में जो rich class थी वो aristocratic noble जमींदार या जो royal monarchial class थी रैट लेकिन industrial revolution की वज़े से merchants जो है वो अमीर हुए थे तो यहाँ पर हमें देखेगा अगर किसी capitalist को अपनी factory चला कर रखनी है तो मज़दूरों को press करके रखना पड़ेगा क्योंकि जाज़दा फाइदा निकालना है उसे तो ठीक है लेकिन मज skilled labor है उनको अपने साथ जोड़ कर रखना पड़ेगा यानि जो supervisors हैं जो managers हैं जो skilled labor हैं जो labor को सिखाते हैं वो सारे जो लोग हैं जो मुंशी लोग हैं ठीक है जो bankers वगेरा हैं doctors हैं पुलिसमेन हैं government services हैं इन सब लोगों को थोड़ा इन सब लोगों की life अच्छी रखनी प वो तो हैं ही उसके अलावा नया जो अमीर वर्ग आया वो इन merchants का आया ठीक है लेकिन एक नया middle class develop हुआ जिसमें भी एक upper middle class और एक lower middle class है ठीक है इस middle class की जरुरत इन elite class को क्यों थी ताकि जो lower class है उस पे ये middle class के माध्यम से control रख सकें ध्यान से फिर से सुनिएगा statement जो elite class ह है वो middle class का use करके lower class को क्या रखती है control में ताकि lower class अगर जिस दिन विद्रो करेगी तो वो middle class के खिलाफ करेगी elite class अपना चुप-चाप निकल जाएंगे उनको उनको जो है वो उन तक जो हो असर पहुंचने में समय लगेगा पहुंचेगा लेकिन समय लगेगा इसलिए कि यह देखते हैं जो नया middle class emerge अभर जुआ इड में कॉन-कॉन लोग थे ठीक है तो पहला पाइंट देखेगा दो पोवर्टी गृप बृतेंस working classes the industrial revolution created enormous amount of money in the country most of this wealth lined the pockets of factory owners shippers and merchants these wealthy people made up a growing middle class, a social class of skilled workers, professionals business people and wealthy farmers एक middle class developed हुआ किसका skilled workers का, professionals का business people का और wealthy farmers का देखे जो aristocratic class है उन्होंने अपने बराबर मानने से मना किया चाहे आप कितना भी अमीर मर्चंट हों लेकिन एक लेवल ऐसा आ गया कि वो मर्चंट लोग भी धीरे-धीरे उनको भी royal titles मिलने शुरू हो गए तो वो भी aristocratic या उस class में वो enter कर गए वो merchants लेकिन स्टिल उनसे नीचे जो merchants थे उनसे नीचे जो जमीदार था जो relatively अमीर था लेकिन इतना नहीं था कि वो royal title गेन कर ले इसलिए वो middle class में आकर रह गया ठीक है next point देखिएगा the new middle class transformed the social structure of great britain in the past land owners and aristocrats occupied the top position in britain society now some factory owners, merchants and investment bankers grew wealthier than the land owners and aristocrats factory owner, merchant और खास तौर पर investment bankers आज भी कुछ ऐसे bank हैं कुछ ऐसे bankers हैं जो की पूरी की पूरी nation की wealth को control करते हैं ठीक है उस समय भी नीदरलेंड्स के कुछ ऐसे banks थे जिन्होंने industrial revolution के शुरू होने से पहले भी industrial revolution के दोरान भी नीदरलेंड्स और इंग्लेंड में भी कुछ ऐसे banks थे थे जो वहाँ की royal family को direct dictate करते थे कि आपको ऐसा करना है यहां यूद लड़ना है यह लिजिए पैसे इस से treaty कीजिए तो आज भी उन bankers का इस पूरी दुनिया की पूरी economy पर control है मैंने आपको बोलना सारा system economy का है ठीक है और economy किसके control में है? banks की control में obviously ठीक है तो banks dictate करते हैं कि economy किस direction में बहेगी ठीक है उस point तक मैं आपको ले जाऊंगा ठीक है जब हम world history complete कर लेंगे न और जो यह नया order बना है ठीक है विश्यूद के बाद और bankers की क्या भूमी का है वो सारी चीज़े हम जब develop करेंगे तो आपके पास conclusions prepare होंगे next चीज़ देखिएगा so यहाँ पर हमें clear हो गया factory owners, merchant और investment bankers grew wealthier than land owners and aristocrats furthermore gradually a large number of middle class neither rich nor poor emerged this group included अब देखिए middle class में दो है upper middle class और lower middle class अब यहाँ पर आपको यह समझना है जो investment banker है बहुत ज़ादा wealthy merchants और जो factory owners है वो तो aristocratic class से भी उपर चले गए है, ठीक है so जो बहुत ज़ादा wealthy businessman है वो aristocratic class और फिर नीचे जो है वो क्या आई हमारी, aristocratic class कौन है जो जो पुष्टैनी royal families है, जो कई सेकडों सालों से industrial revolution से पहले से भी जो royal families चली आ रही है वो है aristocratic class ठीक है, जो पुराने feudal lords है, उनकी बात कर रहा हूं है जिनके पास जमीने थी, those feudal lords also converted into merchants क्योंकि उनके पास जमीने थी, उस जमीनों के जोर पे उन्होंने जो है वो, मतलब merchantalism में participate किया, then global trade में participate किया, then industrial revolution में participate किया, तो इसका मतलब यह नहीं है कि अगर जो aristocratic यह जो royal class है, they were not part of industrial revolution, definitely they were also, ठीक है but there was a upper middle class of government, अपर middle class में देखिये कौन कौन है, government employees, doctors, lawyers and managers of factories, mines and shops and lower middle class consists of factory overseers such as skilled workers as tool makers, mechanical draftmen and painter, ठीक है अब factory को manage करने वाले, doctor, lawyer, policeman यह सारे जो है, वो क्या है upper middle class, lower middle class में उस factory में काम करने वाले skilled labor, उस factory में काम करने वाले skilled artisans बगएरा ठीक है, so upper middle class lower middle class, aristocratic class और wealthy, बहुत मतलब जिनके पास जो है, वो बहुत ज़्यादा संपती खटा हो गई, ऐसे merchants जो की, जो की सरकारे control करने लगे, ऐसे merchants जो की global interest को उन्होंने control करना शुरू कर दिया, वो तो मतलब social order से उपर ही चले गए, ठीक है, they dictate the social order now, actually ठीक है, वो social order को dictate कर रहे है आज बैठे बैठे, खेर सो इस तरह these people enjoyed a comfortable standard of living, ठीक है, इन लोगों ने comfortable standard जो है, वो जीने का शुरू किया, किसने एक जो बहुत ज़ादा अमीर merchant class बनी, aristocratic class है, वो जो पराने landlords, पराने feudal lords हैं, उसके अलाबा, upper middle class और lower middle class, ठीक है अब लेकिन बचा कौन अगर सभी अच्छा खेल रहे हैं, सभी अच्छा कमा रहे हैं, तो किसकी पीट पर कमा रहे हैं वो, labors की, तो आएए देखते हैं, उन labors का क्या बुरा हल था, तो next हमारा point रहेगा, exploitation of the labor class, ठीक है, पहला point देखिएगा, factory owners wanted to increase their production by operating their machines for as many hours a day as possible, so factory owners को क्या करना है, production बढ़ाना है, production बढ़ाने के लिए उनको machine जो हैं, वो दिन में 24 घंटे चलती रहे, तो उनके लिए फाइदा ही है so production बढ़ाने के लिए जितना जादा हो सके दिन में machine चले यानि कि मजदूर जितना जादा हो सके जो है, वो एक लंबी shift लगाए, वो उनके लिए फाइदे में है, प्लस उस मजदूर को कम से कम वो पैसा देंगे, और जादा से जादा उससे काम कराएंगे, उससे भी उनका फाइदा है as a result, the average worker spent 14 hours a day at the job 6 days a week 14 घंटे की shift जो है, वो average shift बन गई उससे लंबी भी हो सकती थी, लेकिन averagely एक shift जो है, वो 14 घंटे की रही, और 6 घंटे 6 दिन जो है, वो हफते में काम करना था instead of changing the seasons, the work was the same week after week, year after year, workers had to keep up with machines, industries also posed new dangers at work, factories were seldom well lit or clean, machines often injured workers the most dangerous conditions of all were found in coal mines देखिये, simple जी बात है capitalist है, उसको जादा से जादा मुनाफ़ा चाहिए, उसको जादा से जादा मुनाफ़ा चाहिए, that means जो factory है, वो केवल उतना ही invest करेगा उस factory में जिससे उसका production जादा से जादा हो that means उस factory में ना ही proper ventilation होगा, ना ही proper sanitation होगा, ना ही proper पर जो है वो लाइट की विवस्ता होगी नहीं प्रॉपर सेक्यूरिटी मेजर्स होंगे तो जो मशीने हैं आए दिन किसी का हाथ कट जा रहा है किसी की टांग कट जा रही है कोई मर जा रहा है कोई जल जा रहा है कोई भ्योश हो जा रहा है क्योंकि अगर फरनेश हैं वो गर करकी average life spend 17 साल है क्योंकि जिस slum में वो रह रहे हैं उसमें तो विमारियां हैं ही लेकिन जिस factory में वो काम कर रहे हैं वहाँ पर जो toxins हैं वहाँ पर जो pollution है both water as well as air वो उनकी health को degrade करे जा रहा है ठीक है और ये सब क्यों ताकि जो capitalist है उनको maximum मुनाफ़ा आता रहे और अब आप पूछेंगे कि government कहा थी ऐसे में तो government तो capitalist द्वारा ही बैग्ड थी तो government तो ऐसे ही कानून बना रही थी जिससे फाइदा capitalist या merchants को ही हो ठीक है तो इस समय capitalist के पूरे कंट्रोल में है government आज भी है तब भी थी लेकिन जो आज जो rights दिये गए है आज हम देखेंगे वो rights क्यों मिले कैसे मिले ठीक है conclusion create करते है आज ठीक है next point देखेगा frequent एक point यहाँ पर हो रहे है the most dangerous conditions of all were found in coal mines coal mines में कोईले की खदानों में सबसे पूरी हालत थी क्यों कोईले की खदाने जो है वो जमीन के अंदर होती है मैंने आपको बताया England में बहुत जादा बारिश होती है तो उसमें पानी भर जाता होगा तो आए दिन लोग डूब के मर जा रहे हैं कोईले की खदानों में बच और महिलाओं के साथ एक बहुत common practice थी उस समय ठीक है और किसी भी तरह का administration police structure जो है वो दुरुस्तना होने की वज़े से crimes जो है वो unobserved undocumented चले जाते थे आपने वो महल था ठीक है तो वैसा ही same scene जो है वो coal mines में था और coal mines की सबसे जादा बुरी हालत थी frequent accidents, damp conditions and the constant breathing of coal dust made the average miner's lifespan 10 years shorter than that of other workers work in the factories with long unbroken hours of the same kind of work under strict discipline and sharp forms of punishments was completely different simple जी बात है जो coal miners है उनकी हालत जो है वो बहुत बुरी थी सभी की हालत बहुत बेकार थी next point देखेगा the earning of women and children were necessary to supplement men's meager wages as the use of machinery spread the fewer workers were needed industrialists prefer to employ women and children who would be less agitated about their poor working conditions and work for work for lower wages less than men देखेगे simple सी बात है जैसे जैसे मशीने जो है वो मशीनों में जो है वो innovations बढ़ता गया अब labor की जरुरत जो है वो कम होती गई तो capitalist लोगों ने सोचा कि अगर मैं एक पूरुष को जो हो अपॉइंट करता हूँ उसको मुझे जाया तनख्वा देनी पड़ेगी और उसको अगर मैं उप्रेस करता हूँ तो वो विरोध भी कर रहा है उसकी जगह अगर मैं बच्चो और महिलाओं को अगर अगर अपॉइंट करता हूँ तो कम पैसे में वही same labor मुझे मिल रहा है प्लस वो agitate भी नहीं करेंगे so that means यहाँ पर women और बच्चों का employment बढ़ा पूरुषों का employment गढ़ा ठीक है और उसके साथ हमें दूसरा trend यह में नजर आया कि एक घर को चलाने के लिए पूरुष की आमदनी इनफ नहीं थी तो उसी घर की महिलाओं ने भी बच्चों ने भी जो है वो क्या काम करना शुरू किया इन फैक्ट्रियो में इन कोल मैंज में काम करना शुरू किया यह बात हमने इस्टबिश कर ली चिल्रन वर ओफन इंप्लोइड इन टेक्ट्राइल फैक्ट्रीस बिकास दे वर स्मॉल एनफ तो मूव बट्वीन ताइटली पैग मशिनरी यह जो है वो छोटा सा पॉइंट है कि बच्चों को इसलिए एंप्लोई भी किया जाता था क्योंकि उनके छोटे छोटे हाथ बहुत सारे ऐसे काम थे जहां पर बारीक काम करना होता था तो वहाँ पर बच्चों के जो छोटे हाथ हैं बच्चों का छोटा stature मशीनों के बीच में से आने जाने में मदद करता था तो बहुत सारी ऐसी मशीने थी जहाँ पर बच्चों को employee किया जाता था ठीक है अब हमने देख लिया मजदूरों का बुरा हाल है ठीक है एक middle class develop हो गई है economic फाइदा केवल middle class upper middle class और जो merchant work जो develop हुआ है उसको हुआ है और जो labors है वो labors जो है ना विचारी presentry जो है वो old order में भी पिस रही थी वो new order में भी पिस रही है लेकिन यहाँ पर धीरे-धीरे labors को यह समझ आया देखिए next point क्या है हमारा इसी पर हम बागे बढ़ रहे है next point देखिएगा emergence of trade unions ठीक है emergence of trade unions समझाते है धीरे-धीरे labors को यह समझ आया कि यह नहीं हम सारा काम कर रहे है और मुनाफ़ा यह लोग कमा रहे है at least हमारे हालातों में तो सुधार हो हमारी average lifespan देख लीजिए 17 साल है 20 साल होगी कोई 25 साल जी रहे है मर जा रहे हैं जाज जादा और आप मरने दे रहे हैं क्योंकि आपके लिए जो जवान मजदूर है वो सस्ता मजदूर है इसलिए आप कुछ करनी रहे हैं तो यह सारी चीज़े जो जो skilled labor है उसको यह बात समझ आई प्लस धीरे धीरे जो educated work क्योंकि education भी education का भी जो development हुआ है तो जो educated work तयार हो रहा है society का उन्होंने मजदूरों के खिलाफ आवाज उठानी शुरू करी और जो skilled labor है वो हो सकता है educated भी हो तो उन्होंने अपनी जो है वो position को समझना शुरू किया कि हम skilled labor है we are irreplaceable यह हमें replace करना management के लिए मुश्किल है तो अगर हम strike करते हैं या काम करने से मना करते हैं तो economic pressure जो है वो management पर capitalist पर बढ़ेगा तो इस economic pressure का फाइदा उठाकर हम मजदूर भायों के लिए जादा से जादा liberty जादा से जादा जो है वो उनके हक में loss जो है वो develop करने की कोशिश करते हैं ठीक है इसी भावना के साथ शुरुवाती trade unions जो है वो develop होनी शुरू हुई और उसके counter में सरकारों ने क्या कानून बनाए फिर उनके समर्थन में क्या कानून बनाए यह हम धिरे धिरे देखते हैं क्योंकि ब्रिटेन की government ने शुरू में देखते हैं आये इन पॉइंट्स के मादम से समझते हैं मैं spoil नहीं करना चाता है इन पॉइंट्स के मादम कराने के लिए उन्होंने यूनियन बना ली यह भी हम समझ गए यूनियन्स एंगेज़ इन कलेक्टिव बागेनिंग नेगोसियेशन बिट्वीन वर्कर्स एंड देर इंप्लोयर्स यह भी हमें समझ गया नेक्स चीज यह भागेंड पर बेटर वर्किंग कंडिशं एंड हायर पे किस चीज के लिए भागेंड किया उन्होंने कि वर्किंग कंडिशं बेटर हो और तंखवा रिजादा यही तो उनकी समस्यां है इन फैक्टरी और इंफेक्टरी आँनर्स रिफूज these demands union members could strike or refuse to work skilled workers led the way in forming unions because their special skills gave them extra bargaining power management would have trouble replacing such skilled workers as carpenters, painters and spinners thus the earliest unions helped the lower middle class more than they helped the poorest workers ठीक है यहाँ पर यह सारी चीज़े यह सारी चीज़े मैंने आपको समझा दी है लेकिन यह आखरी स्टेटमेंट है न कि earliest unions helped the lower middle class more than they helped the poorest workers क्यों? क्योंकि यह जो unions थी जो शुरुवाती unions थी यह these unions were led by whom? led by these skilled workers और यह जो skilled worker है यह society का lower middle class है तो जो skilled worker है वो अगर नराज हो गया तो जो management है जो factory का management है उसके लिए problem है तो skilled worker को अपने साथ जोड़ कर रखना बहुत जरूरी है तो skilled worker को खुश करने के लिए skilled workers को जो है वो rights और जो भी मतलब उनकी जो demands है उनको मान लिया गया skilled workers की तो जो शुरुवाती unions है इससे क्योंकि देखिए जो शुरुवाती unions है ना उसमें skilled workers ने जो है वो lead किया सभी जो है वो labor को lead किया लेकिन skilled workers को अपने साथ जोड़ना बहुत आसान था किसके लिए जो भी capitalist है जो भी merchant है जो भी factory management है क्योंकि agitation की भावना अभी तक धीरे धीरे develop नहीं हुई थी वो agitation की भावना धीरे धीरे develop हुई जो union जो सही तरीके से काम करे यानि कि एक ऐसी union जिसके leader बिकाओ ना हो उस level तक union के morals या ethics पहुँचने में अभी समय था शुरुवाती जो unions थी उनके जो leaders थे वो बहुत आसानी से आ जाते थे किसके control में management के control में ठीक है इसलिए हमारा last point last two point है देखे क्या है thus the earliest unions help the lower middle class more than they help the poor workers the trade union movement underwent slow painful growth in both Great Britain and United States जो शुरुवाती जो unions है वो बहुत धीरे धीरे develop हुई ठीक है क्यों क्योंकि जो उनके leaders है वो बहुत आसानी से management के control में आ जाते थे लेकिन देखेगा अब धीरे धीरे development देखते है इन unions का British unions had shared goals of raising wages and improving working conditions ठीक है तो ये चीज़ हम समझते है उनका goal क्या था वेज में raise होना चाहिए और working conditions को improve करो for years the British government denied workers the right to form unions the government saw unions as threat to social order and stability as reflected from the combination acts of 1799 and 1800 outlawed unions and strikes ठीक है 1799 और 1800 जो combination acts है नहीं है इसमें union बनाना और फिर strike करने को outlaw यानि की illegal घोशित कर दिया गया ठीक है ऐसा वो क्यूं कर रहे हैं अब जो strikes हो रहे हैं वो किसलिए हो रहे हैं ताकि यह जो working condition इसको ठीक किया जाए जो आप हमें मतलब जानवरों की तरह आप हमसे जो काम करा रहे हैं ऐसा ना हो जो रेनेसांस आया था वो क्यूं आय था ताकि इंडिविजुलिजम आये लोगों का भला हो इस रेनेसांस का आपने रेनेसांस को तो ग्लोरीफाई कर दिया लेकिन जो इंडिस्ट्रियल रेवोलूशन में जो कैप देखिए रेनेसांस से पहले जो working class थी वो स्फल इसकी वजह सब्बाटो डिनेसांस इसकी वजह से kannst Rush हुआ है इस ने तो जो भी ruling elite class है उसका जो exploitative nature है वो तो बदला ही नहीं न वो तो medieval dark ages में भी वैसा ही था वो तो modern times में भी यही कर रहा है ठीक है तो बदलाव क्या लाया तो इसी बदलाव के लिए अब unions ने जो है वो collective collect होना शुरू किया और protest करना शुरू किया तो combination acts निकाल दिये British government ने यह से हमारे पास जो है वो हमें आधार मिल जाता है इस बात का कि जो merchants का interest है it was aligned with the government's interest कि government जो है वो merchant के interest में काम कर रही है क्योंकि इतना जो inhuman condition है इसके खिलाफ strike इसके खिलाफ आवाज उठाना जो है वो unconstitutional illegal जो है वो गोशित कर दिया गया by these combination acts ठीक है so combination acts of 1799 1800 हमें यह पता चल गए ठीक है next point देखेगा combination act आने के बावजूद इन मजदूरों ने इन unions को form भी किया और protest भी किया क्योंकि जब आपकी जान ही नहीं बचेगी तो आप जान को बचा कर करेंगे भी क्या right मलब conditions इतनी बुरी है कि that you are dying anyway so अगर आप प्रोटेस्ट करते होएं मर जाएं तो उससे हो सकता है कि कुछ positive फायदा निकल जाए so bravely ignoring the threats of jail or job loss factory workers joined unions anyway parliament finally repealed the combination acts in 1824 तो मैंने बोला ना कि तब तक नहीं करते है तब तक जो है वो कानूनों में बदलाव नहीं लाया जाता जब तक absolute necessary ना हो जाए तो 1824 में जाकर combination acts को वापिस ले लिया गया क्यूं क्यूंकि काम करना capitalist के लिए जो है वो मुश्किल हो गया कितना jailों में भरेंगे कितने लोगों को आप जो है वो job से निकालेंगे ठीक है obviously आप मजदूरों को replace कर सकते हैं लेकिन skilled labor को आप replace नहीं कर सकते ना सो जो धीरे-धीरे skilled labor जिसको आप पहले खरीद लिया करते थे वो अब union के leaders के form में एक उनका जो है वो ethics जो डवलप हुआ है उनकी जो morality डवलप हुई है और उन्होंने अपने job के छिंज आने का जो है वो उन्होंने risk उठाया तो जब जब कोई व्यक्ति इस चरह act करना शुरू कर देता है that that person has nothing to lose तो आप उसके उस व्यक्ति के साथ reason नहीं कर सकते ठीक है तो government ने इस बात को भली बांती समझा और उन्होंने हटा लिया किस चीज को किस point को किस act को combination act को ठीक है कब 1824 में तो यह चीज मैंने आपको समझाई है कि सरकार कोई काम तब तक नहीं करती हूँ खास तोर पे खास तोर पे यह जो early modern जो government structure था यह जो शुर्वाद industrial revolution के बाद में जो government structure जो develop हुआ है यह लोग जो है वो merchants के interest के साथ aligned थे ठीक हम धीरे धीरे में आपको develop करवाँगा कि कैसे जो है वो benevolent government structure भी develop हुए है ऐसी बात नहीं है next point देखेगा after 1825 the British government was compelled to accommodate unions 1825 के बाद British government जो है वो उनको necessity हो गई कि unions को accommodate करे अब unions बनाना जो है वो क्या हो गया जायद हो गया ठीक है लीगल हो गया by 1875 British trade unions had won the right to strike and pick it peacefully 1875 तक इन British unions के पास right आ गया किस चीज़ का strike करने का तो देख रहे हैं आप ये unions जो है वो 1800 यानि की 19th century के शुरुआत में 18th century के end में डवलप होनी शुरू हुई ठीक है इन unions को strike करने का right जाकर मिला 1875 में तो इससे हमें क्या नजर आता है इन trade unions की persistence and that is a great that is one of the greatest virtues of an administrator कि कोई भी बड़ा बदलाव जो है वो आपके हो सकता है कि आपके tenure में ना आए ठीक है क्योंकि जितने भी trade union के leaders रहे होंगे वो replace होते रहे होंगे so over the period of hundred years अगर यह इतना बड़ा over the period of hundred years जाकर उन्होंने strike का right मिला है अभी भी change नहीं आया strike करने का right मिला है उन्हें ठीक है तो कितने सारी leaders जो है वो यहाँ पर बदले होंगे तो यह चीज़े आपको अपने अंदर develop करनी है कि जो अगर कोई भी आपका जो है वो बड़ा the vision of British Empire British Empire की जो पूरा design है न वो इसी चीज़ पर बेस था कि उनको भारत को colonize करना है politically, economically, socially हर तरीके से और वो एक व्यक्ति नहीं करेगा यह जो है वो उनके पूरे nation का agenda है तो जो भी वो काम कर रहा है जब उसका tenure खतम हो गया तो वो अपनी जिम्मेदारियों को अगले को दे देगा, तो यह छोटी एक बहुत बारीक सी चीज़ है समझने कोशिश कीज़ेगा, I hope आपको समझाई होगी, इस फंडे पर आगे कभी में एक अलग से session लूँगा, ठीक है जब मैं आपको feudalism समझाऊंगा ना, तब मैं यह चीज़े क्लियर करूँगा कि भारत और आपको explain करूँगा, वहाँ पर हम समझेंगे, खेर, नेक्स देखिएगा, अगला point, 1875, British trade unions had won the right to strike and pick it peacefully, they had also built up a membership of 1 million people, 10 लाख लोग जो हैं वो इन unions में जुड़ गए, तो मैंने बोला ना, कि आप skilled labor को replace नहीं कर सकते, आप labor को replace कर सकते हैं, लेकिन अगर सभी labor जुड़ जाएंगे, तो अप नया labor कहां से लेकर आईएगा, ठीक है, अब अपनी colonies से labor को import कर सकते हैं, डेफिनेटली, लेकिन फिर उनको skilled, मैंना capital है, investment है वो, right, और जो capitalist के agenda क्या है, कम से कम investment जाद से जादा फाइदा, तो नया investment करने से अच्छा है, उनने जो already available, नया investment करने में ज जादा खर्चा था, नया capital invest करने में जादा खर्चा था, जो already skilled labor है, उनकी हलाते सुधारना जो है, वो सस्ता पड़ता, इसलिए उनकी हलातों में reform करना, capitalist ने सही समझा, अगर उनके पास और कोई सस्ता alternative होता, तो वो definitely उसको अपनाते, ठीक है, देखेगा, in the United States skilled worker had belonged to union since 1800s in 1886, 1886, several unions joined together, यह बहुत important point है, in 1886, several unions joined together to form the labor organization that would become the American Federation of Labor, AFL, बहुत important point है, 1886, American Federation of Labor, next point, a series of successful strike won AFL members higher wages and shorter hours, subsequently, several reform bills were introduced in the parliament to improve the conditions of the worker, अब देखेगा, जो American Federation of Labor है, यह तो बनी United States में, लेकिन इसी तरह की बहुत सारी powerful trade unions जो हैं, वो ब्रिटेन में भी डबलप हुई, और उन्होंने ब्रिटेन के Parliament को विवश्च किया कि ऐसे कानून आप बनाएं, जिससे हमारे हालातों में सुधार आएं, ठीक है, और देखेगा, जो, मैंने आपको बोला ना कि capitalist, जो capitalist है, उन्ही के control में British Parliament है, या था, था करते हैं बात, है की बात अब धिरे-दिरे आगया के develop करेंगे वो चीजे हैं, ठीक है, लेकिन उस से में capitalist के control में British Parliament है, so capitalist क्या चाते हैं, कम से कम लागत में, जादा से जादा मुना ठीक है, लेकिन उनके जो, उनके जो workers हैं, उनके जो skilled workers हैं, वो strike कर रहे हैं, उन सभी को replace करने में, और जादा capital लगाना पड़ेगा, इसके बजाए ऐसे कानून बना दो, कि उनकी मांगे जो हैं, वो कुछ हद तक मान ली जाएं, ताकि काम वापिस जो है, वो शुरू हो ज तो देखिएगा, क्या है यहां पर, इन बोथ Great Britain and United States, इन दोनों राश्ट्रों की बात क्यों की जा रही है, क्योंकि Great Britain का ही, की ही उपज है United States, आगे मैं आपको बताऊंगा, American Revolution जब करवाँगा, वहां पर समझाऊंगा आपको मैं, ठीक है, new laws reformed some of the worst abuses of industrialization, ठीक है, new laws जो उसमें जो सबसे बुरी हालत थी ना, उसको सुधारन में काम किया गया, in 1832, for example, the English Parliament set up a committee to investigate child labor, 1832 में English Parliament ने child labor को investigate करने के लिए committee बिठाई, बहुत important point है, as a result of this committee's findings, Parliament passed the Factory Act of 1833, बहुत important point, ब्रिटेन में Factory Act of 1833, पास हुआ है, 1832 की child labor के उपर, जो investigation करने के लिए committee बनी है, उसकी report पर, इसने इस act में देखी है, क्या-क्या provisions थे, the new law made it illegal to hire children under 9 years old, 9 साल की उमर के नीचे के बच्चे को आप hire नहीं कर सकते, Children from ages of 9 to 12, could not work more than 8 hours, young people from 13 to 17, could not work more than 12 hours, ठीक है, देखे, 1833 की act ने क्या होला, 9 साल के कम उमर के बच्चे को तो आप काम पर रखी नहीं सकते, 9 से 12 साल के बच्चे की उमर, अगर बच्चे की उमर है, तो उससे आप केवल 8 घंटा काम करा सकते हैं, 13 से 17 से केवल 12 घंटा काम करा सकते हैं, ठीक है, अभी भी बुरा है हालात, लेकिन relatively थोड़ा ठीक है, द इससे काम जो है वो आपे शुरू हो जाए, ठीक है, और हमें कम से कम घाटा हो, यह बैलेंस जो है वो रखना चाहते थे, वो अपने existing system में, अब देखिए, new order versus old order फिर से है, industrial revolution was a fight against old existing agrarian order, right, now the strike of the workers was also a new order, ठीक है, जो workers की strike है, वो इन capitalist द्वारा जो बहुत बुरी हालत कर दी गई है लेबर्स की, जो old, वही तो old order बन गया न, ठीक है, उसके खिलाफ एक नया order क्या आया, कि अच्छे wages, बहतर working conditions और जादा wages, यह एक नया order develop होता गया, again new order, new order, old order में fight, जिस fight का resolution किस ने किया, British Parliament ने, by the factory act of 1833, ठीक है, बहुत important point, next in 1842, the mines act, बहुत important है, 1842 का, the mines act, prevented women and children from working underground, 1842 का, the mines act, बहुत important है, ध्यान होना चाहिए आपको, ठीक है, तो 1842 में जाके, mines में काम करना, जो है, वो illegal गोशित किया गया, महिलाओं और बच्चों का, क्योंकि महिलाओं और बच्चों के साथ, underground बहुत सारी समस्य है थी, ठीक है, उनका शारेरिक शोषन उसमें से एक बहुत बड़ी समस्या थी, लेकिन और भी बहुत सारी समस्या है थी, ठीक है, next देखिएगा, in 1847, the parliament passed a bill that helped working women as well as their children, 1847 में एक और working women के लिए bill passed हुआ, फाइनल, the 10 hours act of 1847, ये बहुत important है, the 10 hours act of 1847, limited the work day to 10 hours for women and children who worked in factories, women और children के लिए work hour जो है, वो 10 घंटे का fix कर दिया गया, और जिसमें से 9 से 12 साल के जो बच्चे हैं, वो तो केवल 8 घंटे ही काम करेंगे, ठीक है, factory act 1833 के according, reformers in the United States also passes legislation to protect child workers, ठीक है, same जो है वो, same तरह के legislations, United States में भी पास किये गए, ताकि child labor के, child labor के, जो भी, मतलब, उनके अपलिफमेंट या उनके protection के लिए भी, ठीक है, कानुन पास किये गए, United States में, तो यहाँ पर हमें कुछ reforms जो हैं, वो आते होए नजर आए, और यह reforms किस वज़े से हुआ, because unions जो हैं, वो form की गई, skilled labor के leadership में, जो labors हैं उन्होंने, और उन्होंने pressure डाला management में, और जो capitalist हैं, उन्होंने सरकार के साथ मिलकर क्या, यानि strikes भी बंद हो जाएं, प्लस हमारा मुनाफ़ा भी जो है, वो बना रहें, तो government जो है, वो balance create करने का काम कर रही थी यहां पर, बहुत important है, आपको इस perspective से भी देखना बहुत ज़रूरी है, कि अबला आप कितावा में यह लिखा हुआ, जो अंग्रेजी, अंग्रेजी तेहासकारों ने जो यह तेहास document किया, ग्लोरिफाई करते हुए, कि ब्रिटिश सरकार ने इतना जो है वो, देखिए, यहां पर 10R Act ले आए, उन्होंने ऐसे जो है, मतलब publicize किया है, अपने इन नए acts को जैसे इन्होंने बहुत बढ़ी आगाम कर दिया, ठीक है, लेकिन ज रहने का यह मतलब है, एक यह भी मतलब है कि आपको प्रोपगेंडा से भी बशते रहना है, और प्रोपगेंडा ऐसा नहीं है कि भारत में ही है, प्रोपगेंडा हर जगा है, यूरोप में भी है, अमेरिका में भी है, रशिया में भी है, हर जगा है प्रोपगेंडा, ठीक ह हमें इसमें से काम की चीज़े निकालनी है, जो हमारे answer writing में उदत करें, ठीक है, तो जो मैं आपको propaganda समझा रहा हूँ, हो सकता है कि answer writing में आपको directly लिखना फायदेमंद कम रहे या ना रहे, लेकिन इसकी समझ आपको होना बहुत जरूरी है, ठीक है, आपकी writing जह है, वो neutral होनी नहीं आपको propaganda को glorify करना है, और नहीं उसको बहुत ज़्यादा criticize करना है, जहाँ पर सवाल में दिया ही हो कि आपको critically analyze करना है, वहाँ पर तो definitely करना ही है, ठीक है, लेकिन इसका मनलों यह नहीं है कि आपकी writing में नजर आ रहा है कि आप बहुत ज़्यादा जो है, वो किसी एक किसी एक particular government या किसी एक particular governmental structure को criticize करते हुए नजर आ रहे है, नहीं, neutral रहना है, ठीक है, तभी मैं आपको सारे के सारे aspects समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, तभी मैं आपको capitalist जो है, उनकी मजबूरिया भी तो समझा रहा हूँ, ठीक है, government जो aristocratic class थी, उनकी मजबूरिया, उनकी जो समस्या है, उनकी जो situation है, वो भी मैंने आपको समझाए, कि उनको अपना royal title, अपने जो पुराने चले आरहा, जो royal, मतलब royalty है, वो बचा कर रखनी है, इसलिए उनने merchant से हाथ मिला लिया, हाथ जोड लिया, खेर वो glorious revolution जब करवाँगा, वहाँ पर detail में समझाऊँगा बहुत सारे topic आगे आएंगे, सारी छोटी छोटी चीज़े हैं, clear हो जाएंगी, ठीक है, खेर, अगले point पर बढ़ते हैं, next आएगा हमारे सामने, abolition of slavery, अब slavery को कैसे हटाए गया, आए देखते हैं, ठीक है, देखिए, slavery भी एक बहुत बड़ी समस्या थी, किसी भी तरह का को कोई रोकटोक नहीं है, जो मर्चेंट्स हैं, उनको तो जाद से जादा फाइदा निकालना है, तो अगर कोई आप मजदूर, जो है, वो appoint कर रहे हो, कोई labor appoint कर रहे हो, उसको तो आप तन्खवा देनी पड़ेगी, लेगिन अगर आप किसी slave को एक बार खरीद लाए, तो उ उसे मार भी देते हैं, तो आपके उपर कोई जो है, वो punishment नहीं है, क्योंकि आपका slave आपकी possession है, और आपकी मर्जी है, आप उसे कैसे मर्जी treat करें, ठीक है, तो slavery एक बहुत बड़ी समस्या थी medieval times में, भारत में भी, एशिया के अन्य भागों में भी, यूरोप में भी, अम एफरीका मिल गया, एफरीका में उनने देखा कि यहां के tribes हैं, साथ-साथ फुट के, लंबे चोड़े, हटे-कटे, मजबूत आदमी हैं, जिन से मजदूरी करवाई जा सकती है, भार के, और tribal हैं वो, यानि कि उनके tribal leaders को bribe करके, उनके tribal leaders को bribe करके, उनके tribal leaders को bribe करके, उन European merchants द्वरा और उनको Europe में भी लाया गया, और America में भी भेजा गया, भारत भी भेजा गया, जहां जहां पर उनकी colonies थी, Britishers की भी, French की भी, Spanish की भी, Germans की, Swedish की, सब की, ठीक है, तो इन slaves की क्या हुई, trading, अब इन slaves के उपर, slaves के जोर पे, plantations, mines में काम कराया गया, मरते दम तक काम कराया गया ने, तो एक मजदूर को आपको जो है, वो तनख्वा देनी पड़ेगी, एक slave अगर मर भी जाये तो कोई फरक नहीं पड़ेगा, ठीक है, merchant को, यह जो है, वो पुराना system already established था, तो आईए देखते है, slavery की abolition कैसे हुई, so पहला point देखेगा, among the curses of industrial revolution, slavery was the most inhumane and agon organizing, William Wilberforce, a highly religious man, who was a member of British Parliament, passed a bill to end the slave trade in British West Indies in 1807, बहुत important है, William Wilberforce ने, एक ऐसा bill पास करवाने की कोशिश करी, British Parliament से, जिससे West Indies में, यानि जो America, North America, South America, Central America, इसको West Indies कहा गया, यहाँ पर, slavery के abolition के लिए ठारो साथ में, एक बिल पेश किया गया, तो यह West India, अब कभी आपने सोचा है कि East India Company को East India Company क्यों कहा जाता है, यानि अगर कोई East India है, that means कोई West India भी है, तो इसके पीछे एक रोचक कहानी है, शुरुवाती जो European explorers है न, वो भारत के लिए रास्ता ढूंदते ढूंदते, Christopher Columbus जैसे, और भी बहुत सार explorers हैं, जो Atlantic Ocean में रास्ता भटक गए, और वो पहुँच गए जाकर, उनको मिल गया जाकर North America, और South America भी, ठीक है, तो जब वो North America पहुँचे, तो उन्होंने North America कोई India मान लिया, और कुछ समय तक वो India कहकर वहाँ पर रहने लगे, उसको इंडिया कहके, ठीक है, कुछ समय बाद उन्हें समझ आया कि इंडिया ये तो है नहीं, जैसा आमने इंडिया कल्चर सुने है, वैसा तो इंडिया है नहीं, क्यों, क्योंकि वास्को डगामा को actual इंडिया मिल गया, 1498 में जाकर, ठीक है, तो जिस लेंड को वो figurative एक मतलब था इंडिया का, इंडिया का मतलब था एक ऐसा लेंड जहां से उनको बहुत सारे resources मिलने वाले हैं, इंडिया एक ऐसा लेंड है, तो अमेरिका भी एक ऐसा ही लेंड उनके लिए प्रूव हुआ, जहां से उनको बहुत सारे resources मिलने वाले हैं, इसलिए उन्होंन अमेरिकाज को भी इंडिया संग्या दी लेकिन that was the West Indies and जो इंडियन सबकॉंटिनेंट था that was that was came to be known as East Indies ठीक है तो ये चीज़ I hope आपको समझ आई होगी और जो Native Americans है उनको उन्होंने उनकी चमडी का रंग थोड़ा भूरा और क्योंकि धूप की वज़े से अध्यूंड आड शारी था भूरा लाल सा रंग है तो उनको उनको नोने का Red Indians जो Native Americans को जो है वो Red Indians का गया though they were not Indians राइट Obviously they were not Indians but they were they came to be known as Indians because the Shirovati explorers that they wanted to find India but in fact they found another land right America लेकिन America is also rich in resources इसलिए उन्होंने भी इंडिया का मतलब कहा था एक ऐसी जगह जहां पर रिसोर्स बहुत है ठीक है next point देखेगा after he retired from parliament in 1825 Wilberforce continued his fight to free the slaves Britain finally abolished slavery in its empires in 1833 भारत में भी by the Charter Act of 1833 Britain ने भारत में भी slavery को abolish किया similarly Charter Act कहां से निकला है Britain का Parliament से न that was not confined only for India उन्होंने जो Charter निकाला है वो Britain की हर एक कॉलनी के लिए था तो 1833 में Britain की जितनी भी colonies हैं वहां से slavery को abolish किया गया अब ये slavery को abolish करना capitalist के हितों में भी था मैंने बोला ना ऐसी सारी चीजें जो capitalist के लिए समस्या बनी जा रही है उन्होंने उस समस्या को resolve किया दोनों direction से सोचना है ना मैं ठीक है जो workers हैं जो oppressed हैं और जो oppressor हैं ठीक है oppressed जो है वो विरोध कर रहे हैं और oppressors को विरोध को हटाना है ताकि उनका business smooth चलता रहे तो oppressors ने विरोध को हटाने के लिए उनको थोड़ी रियायते provide करी ताकि वो शान्त हो जाएं जिससे उनका business वापिस smooth flow में चलता रहे तो दोनों direction से आपको सोचना है तभी एक neutral approach आप develop कर सकेंगे ठीक है 1833 में लेकिन point यहाँ पर यह है कि Britain finally abolished slavery in its empires in 1833 direct point है आपको ध्यान रहना चाहिए ठीक है in the United States the moment to fulfill the promise of declaration of independence by ending slavery grew in the early 1800s ठीक है अब वैसे तो America की revolution में आपको समझाऊंगा आगे कुछ ही आने वाले topics में लेकिन वो जो independence का declaration है न American revolution का उसमें clear बात लिखी गई थी कि हम slavery हटा देंगे लेकिन अमेरिका की जो maximum colonies हैं वो ब्रिटेन के control से हटने के बावजूद भी वहाँ से slavery जो हटी नहीं ठीक है तो उस slavery को हट यानि कि जो खासकर एफ्रिकल लोगों पर जो एफ्रिकल लोगों जो slaves की तरह treat किया जा रहा था वो हटी नहीं यूएस से ठीक है तो उस slavery को हटाने के लिए धीरे धीरे जो है वो 1800 में movement शुरू ही अब अमेरिकन सिवल वार पे पूरा डिटेल में session लोगा बहुत American revolution समझाऊंगा American आपको मैं industrial revolution समझाऊंगा वहाँ पर कैसे आई वहाँ का जो है वो capitalist system आपको बिलकुल बारी के समझाऊंगा civil war सारे aspect समझेंगे ऐसा आपका मतलब मैं आपको बलो ना कि अगर कोई America की कोई political situation आज की आप जो monitor करनी शुरू करेंगे ना तो आपको बहुत भैतरीन तरीके समझाएगी यह Democrats और Republicans में क्यों जगडाए सारी चीजे हैं क्या ठीक है ऐसा आपका perception जो है वो generate करूँगा मैं ठीक है अलब ग्लोबल परसेप्शन सो खेर civil war को जार डीप में नहीं जाते civil war basically slavery के abolition को लेकर आप मान सकते हैं ठीक है civil war हुई लेकिन it was not कि civil war का केवल वही मुद्दा था और भी बहुत सारे थे लेकिन slavery को हटाया जाए that was one of the मुद्दा of civil war लेकिन जब finally civil war जीती गई union द्वारा अठारसो पैसेट में slavery को हटा दिया गया officially हटा दिया गया लेकिन जहां जहां पर union strong थी वहां पर slavery हटी जहां जहां पर union weak थी ठीक है जो southern United State है Texas का जो area राइट जो rednecks जहां रहते हैं वहां पर आज भी बहुत जादा जो है अब देखे क्यूबा पर तो रिको क्यूबा एंड ब्रजील ठीक है पूर्तो रिको क्यूबा और ब्रजील में ही civil war के बाद अमेरिका में क्या रहा slavery रही इन पूर्तो रिको पूर्तो रिको जहां अंगरेजी में पढ़ते हैं और गूस्टो रिको में slavery हटी 1873 क्यूबा में slavery हटी 1886 और ब्रजील से 1888 ठीक है और United States of America में 1865 तो यह बहुत important point है slavery को लेकर ठीक है next पे आते है अब slavery भी हट रही है, labor के rights भी improve हो रहे हैं तो women, women जो है वो अपने rights के लिए कैसे पीछे रह सकती है women's ने देखी है कैसे जो है वो दीरे-दीरे fight करी अपने rights के लिए, ठीक है, so women's fight for change पहला point देखेगा, the industrial revolution proved a mixed blessing for women देखेए, industrial revolution महिलाओं के लिए बहुत सारी समस्याएं और समधान भी ले कराई समधान ये कि जो already traditional system है, वहाँ से महिलाओं बहार निकली और महिलाओं ने factoryों में या रोजगार कमाना शुरू किया तो जो महिलाओं पहले handloom या cottage industry में काम कर रही थी उससे महिलाओं जो है वो factories में इससे हुआ ये कि महिलाओं की आये में वृद्धी हुई लेकिन समस्या ये है कि वो वृद्धी पुरुषों के मुकाबले कम थी जबकि महिलाओं बराबर जो है वो मजदूरी कर रही थी जहाँ पर उनका क्या हो रहा था? Exploitation ठीक है तो relatively they were earning better than the better than their urban their female's rural counterpart उनकी जो rural counterpart थी female की उनसे वो relatively better कमा रहे थे लेकिन पुरुषों से वो क्या कमा रहे थे? कम ठीक है second point देखेगा on the other hand factory work offered higher wages than work done at home for instance women spinners in Manchester earned more money than women who stayed home to spin cotton thread on the other hand women factory workers usually made only one third as much money as men right one third ही कमा रहे थी half भी नहीं one third कमा रहे थी अगर एक woman factory में काम कर रही है एक पुरुष के साथ तो महिलाओं को एक तिहाई जो है वो दिया जा रहा था पैसा जितना मर्दों को दिया जाए ठीक है women led reform movements to address this and other passing social issues during the mid 1800s for example women started forming trade unions in trade unions in trades where they were in majority and started to bargain for their better wages and better working conditions obviously the first organized बहुत important point है यहाँ पर आता है बहुत important point the first organized movement for British women's suffrage was the Langham Place Circle of the 1850s led by Barbara Bodycon and Bessie Rayner Parks ठीक है बहुत important point है यह दो बहुत important महिलाएं है Barbara Bodycon और Bessie Rayner Parks जिन्होंने Langham Place Circle 1850s की जो पहली जो organization है पहला बड़ा organization था किसका women oppression के खिलाफ जो movement रही ठीक है कहां की Langham Place Circle की उसको lead किया 1850s में बहुत important दो महिलाएं है इनका नाम आपको याद रहना बहुत जरूरी है ठीक है so women's fight for change के लिए हमारे पास ये example देखने को आ जाता है during industrial revolution अब ध्यान रखेगा this was only during industrial revolution आगे की बात हम आगे करेंगे ठीक है पूरा हमें women rights के women women rights को लेकर बहुत सारे examples हमारे पास prepared होने चाहिए exam point of view से बहुत important होता है ठीक है अगर आप कोई भी answer लिख रहे हैं वहाँ पर example जो है वो produce कर दिया site कर दिया वहाँ पर तो आपके marks जो है वो improve हो गए समझ लीजेगा बहुत important रहता है female activism या feminism के point of view को अगर आप examiner देखना चाहता है कि क्या आप इस चीज़ को deeply समझते हैं या नहीं क्योंकि मेरी personal समझ यह है महिलाओं को overcome कर लेना चाहिए हर एक economic political sphere को क्योंकि जो पुरुषों का जो greed है ना खास तोर पर जो मैं आपको बताया ना Emanuel Kant ने किस तरह समझाया था कि पुरुष पुरुष से हमेशा लड़ना चाता है पीस नहीं create होगा धरती पर जब तक पुरुषों के control में रहेगा system महिलाओं के control में system आएगा तो पुरुष जो है वो थोड़ा leash में रहेंगे और system जो है वो एक मनला harmonist तभी हो पाएगा अब देखते हैं अन्य reforms के बारे में अधर reforms देखे क्या-क्या है पहला point समझीएगा gradually the reforms spread to other areas of life in United States and Western Europe reformers try to correct the problems troubling the newly industrialized nations देखे जो भी यह जो जितने भी industrial problems थी यह पहले जो शुरुवाती industrial revolution हुई obviously वही पर ही शुरुवाती trade unions बनी होंगी obviously उन्हीं के ही workers को जो है वो शुरुवाती फाइदा पहुँचा होगा लेकिन जब धीरे धीरे यही trade unions और यही जो labor federation हैं यह global level पर पहुँची और जो अन्य राष्ट्र अन्य जो नए industrialized राष्ट्र हैं वहाँ पर वही जो exploitation का चक्र उन्होंने देखा तो अब जो नए industrialized राष्ट्र हैं उनके labor को uplift करने का काम जो है वो इन already established well established labor federation ने उठाया ठीक है कहां के United States और Western Europe के public education and prison reform ranked high on the reformers list ठीक है नहीं केवल देखें अब यह जो reformers हैं जिन्होंने reform जो है वो labor के लिए शुरू किया अब वो reform जो है वो public sphere में ले आएं वो क्योंकि labor को उन्होंने reform करा दिया राइट अब जो है वो reform किसके लिए ज़रूरी है अन्य चीजों के क्योंकि labor society में तो रह रहा है न तो उस labor के बच्चे को public education मिले public education यानि सरकार उसको मुफ्त education provide गरे ठीक है और उसके अलावा not just education लेकिन अगर आप prison में किसी भी इंसान है उनके साथ जो है वो हुमेन बरताव किये जाए उसके लिए भी reform जो है वो लाए गए ठीक है there were demands which favored free public education for all children by the 1850s many states were started to establish a system of public schools in western europe free public schooling became available in 1800s in 1831 french writer Alexis de Taquaville had contrasted the brutal conditions in American prison to the extended liberty of American society अब यह न मैं आपका American revolution में समझाऊंगा इस एक statement को pin रखिएगा ठीक है इस french writer की American revolution में समझाऊंगा चीज में आपको ठीक है और civil war के दौरान समझाएंगा हम यह चीज reformers took on the challenge of prison reform emphasizing the goal of restoring prisons to the useful lives ठीक है अब जो prisoner है वो society का दुश्मन माना जाता था उसे लेकिन आप भावना यह बने लगी कि prisoner जो भी criminal है वो समस्या नहीं है जो criminal intentions है जो criminal tendencies है वो किस वज़े से develop हुई उसको ठीक करना है आपको तो rehabilitate करने की जो भावना है prisoners को वो जागी धिरे धिरे और prisoner reform में यह काम होना जो है वो शुरू है rehabilitation का ठीक है तो यह सारी चीज़े जो है वो other reforms में आती है तो public education का development prisoners का rehabilitation ठीक है यह सारी चीज़ें जो है वो हमें in already reformed nations like United States जिसमें labor reform आ गये थे western European countries France हो गया जर्मनी हो गया इनमें जो already क्या आ गया था labor reforms आ गये थे वहाँ पर हमें यह अन्ने reforms भी आते हुए दिखें next देखते है rise of new ideas अब industrial revolution की वज़े से नए ideas कौन कौन से जो है वो डबलप हुए है आईए एक बार उन्हें समझ लेते है पहला point देखेगा the process of industrial revolution gave rise to many new ideas and philosophies that came to dominate the intellectual trends of the coming generations पहला point है the impact of industrial revolution was pervasive and led to new social economic and political ideologies ठीक है देखें new ideas और philosophies जो है वो डवलप हुई है obviously new ideas और philosophies डवलप हुई है क्यों क्योंकि जब धीरे धीरे लोगों ने पैसा कमाना शुरू किया trade बढ़ा है समस्याए और जो society है वो complex होती गई तो धीरे धीरे लोगों ने वो society को study करना भी शुरू किया है क्योंकि पैसा बढ़ा तो society का एक ऐसा वर्ग भी बना जिनका main agenda केवल रात को रोटी जुटाना ही नहीं था यानि कि वो संपन होने लगे ठीक है तो अब उन्होंने ध्यान थोड़ा थोड़ा society की तरफ थोड़ा philosophy की तरफ थोड़ा social sociology की तरफ उन्होंने ध्यान देना जो है वो शुरू किया society की study की तरफ ध्यान देना उन्होंने शुरू किया इससे नई ideologies को जनम मिला so industrial revolution से जो एक ऐसा comfortable class develop हुआ था जो की अब sciences पर एक थोड़ो तरीके से इन्वेस्ट कर सकता था समय के तौर पे भी right क्यूंकि उनको जो है वो labor करने की जुरूत नहीं थी उनके पास इतना पैसा था कि वो अब sciences में अपने समय को इन्वेस्ट कर सकते हैं not just physical sciences बट social sciences also so यहाँ पर हमें नए ideologies नए philosophies जो है वो अलग-अलग countries में develop होती हुए नजर आई और जब उन अलग-अलग लोगों ने एक दूसरे के साथ global interaction करना शुरू किया तो हमें जो है वो इन philosophies के conclusions जो है वो दिरे-दिरे prepare होते हुए नजर आए हैं ठीक है तो देखिएगा the impact of industrial revolution was pervasive and led to new social economic and political ideologies यहाँ में समझ आगया क्यों when observed as a whole, industrial revolution permitted the emergence of entirely new political spectrum without industrialization there would never have been enough power to truly overcome the feudal autocratic structures of early modern Europe देखिए industrial revolution अगर कभी आता ही नहीं तो जो पुराने autocrats है उनसे ज्यादा अमीर और उनसे ज्यादा सशक्त वर्ग क्रियेट ही नहीं होता तो जो merchants है वो autocrats वो जमिदारों से मजबूत हो गए ना ठीक है तो जो autocrats जो दमन कर रहे थे पूरी society का उनका जो है वो पूरी society पर control करनी के monopoly तूट गई नए खिलाडी आ गए नए merchants साथी साथ जो industrial revolution की वयए से नए middle class develop हुआ है they found themselves independent of those restrictions that were created by the combination of the old aristocratic class and the church तो जो नए middle class है वो आजाद था खायालों के हिसाब से भी और economically financially भी ठीक है तो जो नए middle class है और जो एक नए merchant class है जो aristocratic और जमिदारों से ज़्यादा strong और ज़्यादा powerful रहा यह जो एक नए radical change है यह industrial revolution की वज़े से हुआ इससे हुआ क्या एक whole नया जो है वो एक political spectrum बनकर खड़ा हो गया ठीक है तो अगर industrial revolution नहीं आता तो यह autocratic यह feudal system कभी खतम होना ही नहीं था the idea of democracy though existed in pre-industrial England received a more Philip after the industrial revolution देखिए democracy का मतलब क्या है कि जनता का साशन हो ठीक है पहले क्या था मोनार्की थी यानि जो शाशक है उसी का बेटा जो है वो शाशन करेगा democracy का मतलब क्या है जनता का साशन हो जनता में जो powerful work कौन है middle class अपर middle class और जो merchant नया merchant work जो डवलप हुआ है किया और parliament का formation हुआ जहाँ पर एक जो है वो मनार्क्स भी शक्ती में इंगलेंड का system समझा रहा हूँ है मनार्क्स भी शक्ती में है और parliament भी काम कर रही है तो मनार्क्स के पास कोई खास ऐस political शक्ती नहीं है उनके पास एक title है वो वहाँ पर मौजूद है भारत के members हैं they were backed by those merchants और वो merchants खुद वो parliament में भी मौजूद है ठीक है तो यह इससे हुआ क्या एक idea of democracy आया देखे जो शुरुवाती democracy है ना जो शुरुवाती phase right democracy का उससे फाइदा केवल merchants को हुआ लेकिन उस democracy की benevolence जो है वो धीरे धीरे अन्य वर्ग की society पर फैला ठीक है और आज का जो present day democratic structure है जहाँ पर काम्याब है democracy वो काफी बहतरीन तरीके से काम कर रही है ठीक है यूरोप के कुछ ऐसे राश्ट रहे है जहाँ पर democracy बहुत बहतरीन तरीके से काम कर रही है और लोग खुश है ठीक है और eventually धीरे धीरे वही structure पूरी दुनिया पर maintain होगा लेकिन वो एक gradual process है समय लगता है उसमें ऐसा नहीं है कि आपके lifetime में एक नेता के lifetime में हो जाएगा इटेक्स मतलब सेक्डों सालों का समय ल है वो aristocratic class के पास था लेकिन उनके पास उस political control को maintain रखने के लिए पैसा नहीं है वो पैसा अब नए merchants के पास आ गया तो obviously शक्ती भी नए merchants के पास shift हो गई लेकिन उन नए merchants ने अपने आपको एक monarchial system में ना align करके democratic system में align किया ठीक है next point देखेगा during the 1800s democracy grew in industrialized countries even as foreign expansions colonialism and imperialism increased ठीक है नए industrialized countries में तो democracy developed हुई लेकिन उनोंने colonialism पहला है यानि कि England में तो election होते थे लेकिन भारत उनकी colony थी ठीक है तो यह दोनों चीज़े simultaneously चली है next point देखेगा it created motivations for imperialism and heightened already tense rivalries among nations देखे फ्रांस हो गया Germany हो गया यह जो बाद में industrial revolution जिन में आया है जिन राश्ट्रो में आया है वो obviously natural competition और natural rivals रहे Britain के ठीक है और वो आपस में भी rivals है so mainland Europe और Britain की जो rivalry तो है ही mainland Europe की countries की आपस में भी rivalry है वो मैंने आपको समझाया ही क्योंकि competition है उनको market it's acquire करने है तो obviously उनके बीच में युद हुए ही है ना next point देखेगा it created motivations for imperialism and heightened already tense rivalries यह तो हमने समझाई ठीक है और democracy तो develop हुई और मैंने आपको बता है ना जो शुरुवाती democratic structure है वो merchants के फाइदे के लिए ही develop हुआ और मैंने आपको बता है ना merchants ने जब सरकारों को साथ में जोड लिया तो हमें national wars जो है वो नजर आई है यानि England France से लड़ रहा है France Germany से लड़ रहा है ठीक है England Austria की मदद कर रहा है Austria Germany से लड़ रहा है Belgium France से लड़ रहा है यह जो सारी nations की लड़ाईयां है यह basically in capitalist interest की लड़ाईयां है ठीक है next point देखेगा next point आता है आपके सामने the impulse towards democracy became the basis of French revolution and the American revolution which brought about radical changes not only in the history of Western Europe and America American but the entire world impulse towards democracy अब देखेगा अब ना American revolution French revolution को हम बहुत बहतरीन तरीके से glorify कर सकते हैं कि democracy के लिए यूद था लेकिन मैंने आपको बताया कि जो शुरुवाती democracy है वो capitalist interest में थी ठीक है तो जो France में जो monarch थे उनकी शक्ती को overthrow करना चाहते थे ये capitalist obviously ताकि एक democracy establish हो और जो capitalist है वो अपने मतलब जो monarch है जब तक Louis जिन्दा है ठीक है जब तक Louis शाषन में नोट जिन्दा है लेकिन जब तक Louis शाषन में है फ्रांस में तब तक वो capitalist को ठीक तरीके से जो है वो business चलाने नहीं देगा ठीक है अगर उन capitalist को अपना business भी ठीक करना है और जनता का भी भला करना है not just की not just की benevolent capitalism हमें नहीं देखने को मिला है हम कि अगर उनके जो workers हैं वो खुश नहीं होंगे तो production obviously बड़ेगा नहीं उनका interest है उसमें ठीक है खेर French Revolution जब मैं आपको explain करूँगा ना वहाँ पर मैं आपको समझाओंगा कि monarchy किस तरह fail हो जाती है democracy के आगे क्यों क्योंकि monarchy क्योंकि जो monarchial शक्तियां है या जो monarchs है जो पुराना feudal order है जो aristocracy है वो financially weak है as compared to new merchants right तो उनको they have to step down और एक नया economic structure आना ही था so this democracy की स्थापना होना is again a process of change is again a dispute between old order and new order old order क्या है the power is in the hand of monarchs or aristocracy new order क्या है the power should shift in the hands of the emerging merchant class or capitalist right in form of a democratic government right so democratic government जो हो इसलिए हमें revolutions देखने को मिलेंगी lines है French revolution American revolution French revolution Russian revolution Chinese revolution हो सकता है इनके ideologies अलग अलग हो हो सकता है कि यहाँ पर जो है वो कुछ positive impact कुछ negative impact हुए बट अगर आप detail में या अगर आप core ढूणना चाहेंगे इन सभी revolutions का तो old order versus new order old order जो already पुराना established feudal lords जो है उनके खिलाफ नया जो democratic structure लाया जाना था this was the dispute right तो खेर हम उन revolutions को जब मैं आपको explain करूंगा वहाँ पर हम उन सारे points को उठाएं गई ठीक है लेकिन उन revolutions का बहुत गहरा impact रहा लेकिन आप ये कह सकते हैं कि ये जो democracy की तरफ जो impulse है ये industrial revolution की वज़े से ही था ये हम clearly कह सकते हैं तो जो revolutions आई हैं फ्रेंच हो चाए American हो चाए Russian हो they were the byproducts of industrial revolution ये आप कह सकते हैं क्योंकि industrial revolution ने ही ये भावना जो है वो लोगों के मन में जगाई की एक democratic structure होना चाहिए ताकि capitalist भी ठीक से क्योंकि capitalism होना भी आनिवार रहे है ठीक है बले ही capitalism से capitalist लोगों को फाइदा पहुंचता हो but in the long run जादा जनता को फाइदा पहुंचता है यहाँ पर सवाल आता है who is the lesser evil ठीक है lesser evil is capitalism as compared to a monarchical और aristocratic type of government capitalism और the democracy is lesser evil और in the long run वो जादा फाइदा करेगी ठीक है in the long run despotic ही रहेगा जो autocratic जो system है या जो monarchical system है वो despotic ही रहने वाला है democratic जो system है वो भले ही शुरुवात में exploit करे लेकिन over the period वो धीरे धीरे modify हो और वही तो हुआ America में शुरुवात में हो सकता है उन्होंने किया उन्होंने exploration लेकिन over the period उनका democratic system सुधरा France का over the period democratic system सुधरा Britain का over the period democratic system सुधरा भले ही शुरुवात में हर जगा capitalist ने dominate किया democratic system ठीक है तो यह चीज़े हम धीरे धीरे develop करेंगे पूरी समझ बनेगे हमारी next point देखेगा further the ideas of lazies fire बहुत fair बहुत important है non intervention of the state on economic realms classic liberalism civil liberties with special emphasis on economic freedom and capitalism came to dominate the industrialized nations तो यह जो तीनों चीज़े हैं ना classic liberalism capitalism इनको मैं आगे समझाऊँगा आपको detail में वैसे capitalism की कुछ basic समझ तो मैंने आपको दे दी है ठीक है classical liberalism क्या है civil liberties देनी है और economic freedom individual मैंने बोला ना individual वेक्ती जो है वो खुद अपने economic decision लेने में काम्याब काबिल उसको बनाए ऐसा system हम establish करना है that was classical liberalism next point देखेगा to counter the negatives of too much economic freedom and exploitation of working class ideas of socialism ठीक है अब देखेए मैंने आपको बोला ना जब capitalism हच से बहुत ज़ादा निकल गया आगे क्योंकि capitalism ने democratic structure देश्टेबलिश करवा दिया लेकिन उस democratic structure के सहारे capitalist ने जब exploit किया बहुत ज़ादा बड़े level पर labors को तो उसके खिलाफ हमें धीरे धीरे socialism, communism डेवलप होता हूँ नजर आता है ठीक है socialism, ideas of socialism societal ownership of the means of production came into being धीरे धीरे लोगों के अंदर ये भावना आने लगी कि आपने democratic structure बनाया बढ़िया आपने parliament establish करी बहुत खूब लेकिन वो parliament जो है वो ऐसे कानून क्यों बना रही है जिससे केवल capitalist को फाइदा हो रहा है ऐसे ही कानून क्यों बनाये जा रहे हैं कि काम हम सारे labor करें और फाइदा आपको पहुंचे ये सारा जितना भी geographical resources है जितने भी social resources political economic resources है ये केवल एक मुठी बर लोगों को फाइदा क्यों पहुंचा रहे है बाकी हम सब जो है वो slums में क्यों रह रहे है that means इन nature के दिये हुए हमारे राश्टर को इन सब economic, political, social human resources का इस्तमाल सभी के भलाई के लिए होना चाहिए ये है socialism का idea ठीक है तो धीरे धीरे capitalism के खिलाफ socialism का idea पहुंचा तो वो जो democratic structure है जो capitalism ने अपने control में लाया या शुरुवाती जो democratic structure है वो benevolent कैसे हुआ उसमें जब socialistic ideologies add हुई तो ठीक है तो धीरे धीरे इस concept को build करेंगे but I hope आपके दिमाग में basic जो trend है वो enter किया होगा ठीक है next point देखेगा तभी मैं कहा रहा हूँ न industrial revolution पर ऐसा नहीं है कि केवल आपने एक session लिया और आप चलेगे industrial revolution पर अंसर लिखने नहीं industrial revolution के आगे धीरे धीरे हम जब हम contemporary time तक पहुँच जाएंगे सारे topics cover कर लेंगे तब जाके आपके answer rating में अलग ही जो है वो महक होगी एक अलग ही महक होगी आपके answer rating में वो महक होगी excellence की और वो excellence कब आएगी जब आपका collective जो knowledge है जो concept है वो collectively बहुत भैतरीन तरीके से एक जाल मैं आपको बोल रहा हूँ ना एक आपको जाल बुनना अपने दिमाग में लेकिन वो जाल जो है वो जैसे मकडी होती है ना मकडी के जाल में बाकी सफस जाते हैं लेकिन मकडी को पता होता है कि किस जो है वो धागे पर पैर रखना है और किस पे नहीं रखना है तो उसी तरह आपको अपने दिमाग में पूरा threads तयार करने है पूरा जाल तयार करना है information का ताकि कोई भी सवाल आए तो आपको पता होगी कहां से कौन सा point जुड़ना है क्योंकि examination में आपको information पता हो आपने कोई चीज़ पढ़ी है आप किसी चीज़ को समझते हो इस चीज़ के एहमियत नहीं है एहमियत यह है कि सही समय में आपको ध्यान आया question पढ़ते ही अगले 40 second के भीतर भीतर आपने पूरा answer structurize किया कि introduction में 50 शब्द लिखने introduction में मुझे 30 शब्द लिखने है 20 शब्द लिखने है और यह मैं लिखूंगे introduction में ठीक है body में अच्छा है यह सारे point मुझे डालने है इतने शब्दों में आ जाएगे तो उस तरह की practice generate करनी है हमे ताकि उस 40 second एक minute के भीतर आप सवाल को पूरा स्ट्रक्चराइज करें अपने दिमाग में और वो सवाल स्ट्रक्चराइज कैसे होगा जब यह पूरा थरो सारा concept जो है वो आपके दिमाग में well जो है वो मतलब अच्छे जाले की तरह अच्छी मकडी के जाले की तरह बुना होगा तो उस तरह की excellence आपको generate करनी है तब आप answer लिखने बैठेंगे जब examination में और कैसे कोई answer जो है वो आपसे चूक जाए तो मैं चाहता हूँ वो excellence आपके दिमाग में create हो ठीक है उसके लिए हमें practice करनी पड़ेगी बहुत ज़्यादा तो पहला हमारा phase है foundation create करना फिर मैं level को increase करूँगा answer writing की practice वो सारी चीज़े मैंने बोला ना जुडे रही है बहुत बहतरीन तयारी होने वारी हमरी ठीक है खेर next point देखिएगा अब आता है हमारे पास environment के साथ जो है वो क्या दगा की किसने industrial revolution ने यानि environmental degradation क्या हुआ the industrial revolution marked a major turning point in earth's ecology and humans relationship with their environment the industrial revolution dramatically changed every aspect of human life and lifestyles the pollution of water and air resulted in a large number of deaths in the industrialized cities of England and other industrialized nations देखिएगे simple सी बात है industrial revolution was unprecedented industrial revolution में जिस संख्या के natural जिस numbers में संख्या में natural resources को फूंका गया यानि की coal को जलाया गया that was unprecedented बहुत जादा pollution हुआ इस तरह का pollution हमारे अर्थ ने जो है वो नहीं महसूस किया था इंसानों के civilized होने के बाद अर्थ ने इस तरह का pollution जो है जंगलों की कटाई हुई लोगों ने नेचर के साथ जो है वो manipulation करना जो शुरू हुआ dams को construct करना शुरू हुआ ठीक है और उसके अलावा धीरे धीरे जो है वो जंगलों में जंगलों में से railways जब पास हुए तो जंगलों की कटाई ecology यानि की अब simple सी बात है जहां से बीच में से सड़क गुजर गई जंगल के बीच में से तो बट गया ना जंगल दो हिस्सों में तो हमने ecology के साथ जो है वो छेड़ छाड़ करी पहली बार इतने बड़े लेवल पर पहले भी कर रहा था इंसान लेकिन इतने बड़े लेवल पर नहीं कर रहा था तो हमारा जो हमारी जो अर्थ है और जो अर्थ की ecology है वो confused हो गई और धीरे धीरे जो है वो हमने resources को जलाया ही तो basically हमने pollution बढ़ा है उस pollution से अर्थ इंसानों पर तो असर पढ़ा ही लेकिन अन्य species पर भी बहुत भारी जो है वो असर पढ़ा है ठीक है जिससे death toll बहुत बड़ा बहुत बड़े लेवल पर लोग मर रहे थे बिमारियां बहुत बड़े लेवल पर फैल रही थी हमें जो है वो बड़े लेवल पर plague फैलते हुए epidemics भी pandemics भी नजार आई है ठीक है industrial revolution की वैसे और industrial revolution के consequence में जो घटना है घटी उनसे भी care it was only in 1970s nearly after 200 years of beginning of industrial revolution that the attention of global community shifted towards the negative effects of industrialization on the environment and strategies were devised to mitigate these negative effects ठीक है 1970 के बाद जो है वो खास तोर पर ध्यान देना शुरू किया गया बड़ी global institutions द्वारा कि industrial revolution में और England ने आज तक माफी नहीं माँगी ये खुलके कि हमने जो industrial revolution में इतने जादा जो है वो resources को जो जलाया है और आप देखिए अब भारत पर ऐसे जो है वो कड़े कानून है global ऐसे कड़े कानून है कि भारत अब उस बड़े लेवल का industrial revolution नहीं ला सकता जैसा अब रिटेन में आया था क्यों? क्योंकि उन्हों ने वो तो industrial revolution ले आए उन्होंने तो modernization ले आया अपने वहाँ पर अब भारत में modernization कब आएगी? जब भारत में industrial revolution आएगा दो चीजों से renaissance यानि जो rationality आज भारत में जब भारत की जंता rationally सोचना शुरू करेगी और भारत में industrial revolution आएगा उससे भारत की economy जो है वो revive होने वाली है, इन दो चीजों से ठीक है? लेकिन 1970 के बाद जो global कानून बने वो इतने कड़े हैं कि भारत अब वो कर नहीं सकता तो भारत जैसी अनने बहुत सारी third world countries है वो यही सवाल उठाती है कि जब आपके उपर कोई कानून नहीं था, तो आपने तो खुले आम वो industrial revolution किया, आपने पूरे अर्थ को pollute कर दिया, अब हमारी बारी आई है अपने मतलब गरीबी को uplift करने की तो हम industrial revolution नहीं कर सकते तो this is a part of a strategy, ठीक है धीरे-धीरे समझेंगे global tendencies को लेकिन यहाँ पर के अवल यह statement छोड़ देते हैं कि 1970 के बाद ऐसे जो है वो institutions बने global level पर जिनोंने global level पर जो pollution फैला है industrial revolution की वैसे उसके तरफ concern दिखाना शुरू किया और climatic change को उन्होंने seriously लेना शुरू किया ठीक है, तो आज के session को मैं यहाँ पर conclude करता हूँ these were all the impacts created by industrial revolution I hope आपको समझ आया होगा और मज़ा होगा आज के session में, right तो आज मैं फिर से students को बताना चाहूँगा, कि अगर उन्होंने previous sessions नहीं देखें, तो industrial revolution का पिछला session देखिएगा, और भी जितने पिछले sessions मैंने कराए हैं, उनको thoroughly follow कीजिए, उनमें जो सवाल पूचे हैं, comment के मादम से जवाब दीजिए right, feedback अपना comment के मादम से मुझे provide कीजिए, feedback is really very necessary उसके लाबा, अगर आप CAC के लिए prepare कर रहे हैं, तो definitely आप application install कीजिए, study IQ की and check out the thorough course that is available, a smart course for CAC is available on study IQ's application, make sure you check that out, the link is right there in this description, right, इस video के निचे description है, वहाँ पर आपको application को install करने का link मिल जाएगा care मेरे sessions आपको पिछले देखने हैं, कहा मिलेंगे वो, तो study IQ के channel पर जाएगा playlist मिल जाएगी, इस video के निचे जब pinned comment है, वहाँ पर link मिल जाएगा और उसके अलाबा, अगर आप generally YouTube के search बार पर मेरा नाम लिखेंगे आपको playlist मिल ही जाएगी, ठीक है सो पिछले sessions देखते रहिए, revision का cycle मैंना बोला ना, तीन दिन, साथ पहले पहले तीन दिन का cycle चलाएगे कुछ दिन फिर जब आप उससे भली भाती परिचेत हो जाएगे फिर साथ दिन का फिर साथ दिन का और फिर maximum चौध है दिन, चौध है दिनों के अंदर अंदर तो आपको, जो भी topic आपको पढ़ा है, आपने पढ़ा है, उसको revise करना ही करना है इस चीज़ को अपना माथे पैसे लिख लीजिए हाथ बात पे, कि 14 दिन के अंदर तो revision करना ही करना है ठीक है, तो इस cycle में अगर आप डल जाते हैं, तो बहुत आपका फाइदा होने वाला है, प्लस मेरे sessions के साथ जुड़े रहिए, बहुत मज़ा आएगा आपको समझने में बहुत गहरी आपकी समझ जनरेट करूँगा मैं इतिहास को लेकर भी, policy, economic, society इन सारे चीज़ों को लेकर, ठीक है, मज़ा आएगा जो कि पढ़ना चाते है इस तरह के content को ठीक है, और daily जो है वो हमारी पूरी टीम बहुत भैतरीन content डालती रहती है channel पर, ठीक है so make sure you check out all of our videos so आज के session को मैं यहाँ पर conclude करता हूँ मैं मिलूँगा आप से अगले session में अगले session में ऐसा ही कुछ हम नया world history related या देखते हैं और कोई topic जो है में लेकर आऊंगा make sure you stay tuned right, मेरे sessions जो है वो लगबग इसी same समय में 8 बजे के असपास आते रहेंगे आप जुड़े रहिए, ठीक है और रोज जो है वो पूरे sessions देखेगा और अगर आप ads से बचना चाते है तो जब session premiere होता है तब देखा किजिए, ठीक है तो आज के session को मैं conclude करता हूँ मेरा नाम है विशाल चोहन, मैं मिलूँगा आप से अगले session में तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा टेक के